Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 15th of April 2023. तो गाइस आज है तारीख 15 अप्रैल 2023 और है सैटरडे। देखेंगे आज के The Hindu कंप्लीट Newspaper को, कंप्लीट Newspaper को एनालाइज करेंगे। बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम, देन उसके बाद जाके सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav education UPSC. As you can see guys, आप लोगों को ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। ज्वाइन करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर डेली बेसिस पर लेक्चर का पीडीएफ मिल जाता है, डेली करंट अफेयर के वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है और डेली बेसिस पर बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं। नाउ बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोगों को मैप में जाकर देखना है, अर्मेनिया को काफ़ी चर्चा में है, इसको अच्छे से मैप में देखना है। देन उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि UPSC प्रीवियस ईयर साल 2022 के प्रीलिम्स में पूछा गया था। डेली बेसिस पर हम लोग यहाँ पर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन क्या बोलता है, इंडिया के रेफरेंस में आपको यहाँ पे दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला स्टेटमेंट बोलता है गवर्नमेंट लॉ ऑफिसर्स और लीगल फर्म्स को रिकग्नाइज किया जाता है एज एडवोकेट्स, यानी कि एडवोकेट्स की तौर पर यहाँ पर उनको मान्यता दी गई है, लेकिन कॉरपोरेट लॉयर्स और पेटेंट अटॉर्नीज को इस वाली कैटेगरी से बाहर रखा गया है। दूसरा स्टेटमेंट बोलता है कि जो बार काउंसिल है, आपको पता होगा बार काउंसिल के बारे में अभी कुछ दिन पहले हमने डिटेल से डिस्कशन भी किया था। तो बार काउंसिल के पास में पावर है कि वो क्या कर सकते हैं, लीगल एजुकेशन से रिलेटेड, यानी जो लॉ की पढ़ाई होती है ना, उससे रिलेटेड रूल्स एंड रेगुलेशंस को लेकर आ सकते हैं, या फिर जो लॉ कॉलेजेस होते हैं जहाँ पर एलएलबी, बीए, एलएलबी ये सारी जो यहाँ पर कोर्सेज हैं वो दिए जाते हैं, तो उन लॉ कॉलेजेस को मान्यता देने की पावर भी बार काउंसिल के पास में है। तो इन दोनों स्टेटमेंट्स में से कौन सा स्टेटमेंट सही है आपको बताना है। नीचे ऑप्शन दिए गए हैं, option A one only, option B two only, option C दोनों सही है, या फिर ऑप्शन डी दोनों के दोनों गलत हैं। तो इसका सही आंसर नीचे कमेंट सेक्शन में दो। एटलीस्ट सभी को इसमें पार्टिसिपेट करना है, जैसे मैं आप लोगों से डेली बेसिस पर बोलता हूँ। बाय द वे इसका जो करेक्ट आंसर है वो मैंने आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दिया है, वहाँ से भी आप इसको चेकआउट कर सकते हो। और अगर वहाँ पर आंसर नहीं मिलता है तो भी कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, वीडियो के लास्ट में इसके करेक्ट आंसर का डिस्कशन हम लोग करेंगे। तो चलो शुभारंभ करते हैं और चलते हैं सबसे पहले थंबनेल वाले इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ। दोस्तों ये topic GS paper number three environment के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत रेलेवेंट होने वाला है, खासकर प्रीलिम्स में भी आपसे यहाँ पे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो चाइना को श्रीलंका एक लाख बंदर एक्सपोर्ट करेगा, इसके पीछे का रीज़न क्या है उसको लेकर कई सारे जो आर्टिकल्स हैं वो अभी पब्लिश हो रहे हैं, जैसा आप अपनी स्क्रीन पर देख पाओगे। पिछले दो दिनों से इसके बारे में चर्चा की जा रही है। यहाँ पे आपने आर्टिकल देखा होगा, monkey business, why Sri Lanka wants to export one lakh endangered toque macaque to China. Toque macaque basically उसी बंदर की बात की जा रही है जिस बंदर को श्रीलंका अभी चाइना को एक्सपोर्ट करने वाला है।
फिर इसी प्रकार से और भी ढेर सारे आर्टिकल यहाँ पर आप देख पाओगे। बिजनेस स्टैंडर्ड का ये आर्टिकल पब्लिश हुआ है, Sri Lanka considers exporting one lakh endangered monkeys to China. फिर उसके बाद में इंग्लिश के साथ साथ हिंदी आर्टिकल्स प्लस पूरे दुनिया में यहाँ पर इसके बारे में चर्चा हो रही है। तो समझते हैं कि आखिरकार ये इशू क्या है। लेकिन उससे पहले मैं प्रीलिम्स के लिए आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट बता रहा हूँ। ये जो मंकी है वो आपको इस प्रकार से दिखाई पड़ेगा। इसका नाम क्या है? टोक मैकाक, ठीक है, टोक मैकाक यहाँ पर इसका नाम है। लेकिन अगर इसका आईयूसीएन स्टेटस पूछा जाए, क्योंकि ज़्यादातर जो भी एनिमल्स न्यूज़ में होते हैं ना, उनका आईयूसीएन स्टेटस यहाँ पर UPSC पूछता है ज़्यादातर, ऐसे ही क्वेश्चंस हम लोगों ने देखे हैं। तो इसको आईयूसीएन में एंडेंजर्ड कैटेगरी में कवर कर रखा है। एंडेंजर्ड कैटेगरी मतलब इसकी जो संख्या है वो बहुत ज़्यादा खतरे में है, ऐसा यहाँ पर बोला जाता है। लेकिन अभी खैर अच्छी खासी संख्या अवेलेबल है श्रीलंका के अंदर में, इसी वजह से श्रीलंका एक लाख बंदर के आसपास एक्सपोर्ट कर रहा है, ठीक है। तो टोक मैकाक के बारे में हमने इसको समझा। दूसरा पॉइंट यहाँ पर इंपॉर्टेंट ये है कि ये जो बंदर है ये आज के समय पर केवल और केवल श्रीलंका के अंदर ही देखने को मिलते हैं, वहीं पर पाए जाते हैं। नाउ अब हम समझते हैं इसके पीछे का इशू क्या है। देखो, बोला यह जा रहा है कि हो सकता है वैज्ञानिक प्रयोग के लिए यहाँ पर इन बंदर को चाइना मंगा रहा है, या फिर मांस के लिए मंगा सकता है, क्योंकि चाइना के अंदर में हर चीज़ खाई जाती है, देखा ही है हम लोगों ने पहले। लेकिन इसको लेकर एक क्लैरिफिकेशन दिया है श्रीलंका के जो एग्रीकल्चर मिनिस्टर हैं उन्होंने। उन्होंने बताया है कि एग्जैक्टली क्या यूज़ होने वाला है, मांस के लिए तो यूज़ नहीं करने वाला चाइना, ऐसा भी यहाँ पर उनका कहना है। क्यों कह रहे हैं ये बात भी हम समझते हैं। तो श्रीलंका के जो कृषि मंत्री हैं जिनका नाम है महिंद्रा अमरावीरा, तो इन्होंने वेडनेसडे में इसकी घोषणा कराई है और घोषणा करते हुए यहाँ पर बताया है कि जो ये एंडेंजर्ड मंकी है जिसका नाम है टोक मैकाक, इसको ये लोग निर्यात करने वाले हैं, यानी कि एक्सपोर्ट करने वाले हैं। लगभग एक हज़ार के आसपास बंदर एक्सपोर्ट किए जाएंगे। चाइना क्यों मंगा रहा है? तो चाइना ने अपनी साइड से रीज़न दिया है, एक कारण ये दिया है कि चाइना के पास में लगभग एक हज़ार चिड़ियाघर हैं, वहाँ पर ये बंदर वो रखने वाला है इन चिड़ियाघरों में। लेकिन फिर भी अगर हम लोग देखें एक हज़ार चिड़ियाघर में बंदर रखेगा भी तो भी एक लाख बंदर, ये जो संख्या है ये अपने आप में बहुत ज़्यादा है, ठीक है। चाइना बोलता है इसी के लिए हम यहाँ पर ये बंदर मांग रहे हैं। लेकिन होता क्या है, इस मैटर को लेकर चीन से तीन बार बातचीत कर चुका है श्रीलंका। अब चाइना तो ये कहता है कि देखो आपको कुछ करने की ज़रूरत भी नहीं है, खर्चा जो है वो हम उठाएंगे, हम यहाँ पर आएंगे, है ना, पैसा चाइना देगा, उसके बाद में वहीं से बंदर पकड़ के और चाइना अपने देश तक पहुँचाएगा भी, ठीक है। और इसमें काफ़ी खर्चा आने वाला है, लगभग बताया जा रहा है तीस से पचास हज़ार जो श्रीलंकाई रुपी है ना वो यहाँ पर खर्च होने वाला है। श्रीलंका का जो रुपी है बेसिकली, जो श्रीलंका का करेंसी है, उतना यहाँ पर खर्चा होने वाला है एक बंदर के ऊपर में। तो अगर इतना पैसा खर्च करेगा चाइना, उसके बाद उन बंदर को चाइना तक लेकर जाएगा, तो ये मांस के लिए तो उपयोग नहीं करेगा, ऐसा यहाँ पर इन एग्रीकल्चर मिनिस्टर का कहना है।
बट हो सकता है यहाँ पर कह सकते हो साइंस के पर्पसेस के लिए यूज़ किया जाए, यानी कि जैसे कि आपने देखा होगा कोविड के समय पर चाइना ने जो वैक्सीन वगैरह है उसकी जो टेस्टिंग है वो बंदरों के ऊपर की, और इतनी ज़्यादा टेस्टिंग की कि चाइना के अंदर जितने बंदर थे वो ख़त्म हो गए। तो पॉसिबिलिटी है यहाँ पर कि वैक्सीन्स की टेस्टिंग के लिए यहाँ पर इन बंदरों को मंगा रहा हो। एक बात और ध्यान में रखना है कि श्रीलंका में जो बंदर है ना, इनको रेलावा के नाम से जानते हैं। किस नाम से? रेलावा के नाम से, ठीक है। बाकी आईयूसीएन लिस्ट में इसको कहाँ पे रखा गया मैंने आपको बता दिया, एंडेंजर्ड कैटेगरी में इसको कवर किया गया है, बहुत खतरे में प्रजातियाँ बताई जाती हैं। लेकिन एक रिपोर्ट के मुताबिक बताया गया है कि श्रीलंका में ये टोक मैकाक बंदरों की जो पॉपुलेशन है, इनका जो यहाँ पर आप काउंटिंग करोगे तो लगभग 20 से 30 लाख के आसपास है। अब ये 20 से 30 लाख होने के बावजूद भी आईयूसीएन में एंडेंजर्ड लिस्ट में कवर किए गए हैं, पता नहीं कैसे, ठीक है। बट 20 से लेकर 30 लाख के आसपास यहाँ पर बताया जा रहा है। और 20 से 30 लाख के पॉपुलेशन होने की वजह से श्रीलंका में पिछले कुछ समय पर इन बंदरों ने बहुत ज़्यादा हड़दम भी मचाया है, ऐसा श्रीलंका की साइड से बोला गया। फसलें वगैरह नष्ट की हैं, ऐसा यहाँ पर मेंशन किया जा रहा है। इस वजह से इन्होंने श्रीलंका के अंदर में कुछ जो जानवर हैं जो कि आईयूसीएन लिस्ट में कवर किए गए थे, उनको सुरक्षा दी जा रही थी, उनको उस लिस्ट से बाहर निकाल दिया गया ताकि यहाँ पर उनको मारने की परमिशन दी जा सके, वो वहाँ पर कोई नुकसान ना पहुँचाए। ऐसा भी कुछ यहाँ पर इन बंदरों के साथ में देखने को मिला है। बट हुआ क्या है, अब चाइना को यहाँ पर यह भेजा जा रहा है। बट ये रिपोर्ट्स इंटरनेशनल लेवल पर कंफर्म होती हुई नज़र आ रही हैं कि इन बंदरों पर कोई ना कोई रिसर्च ज़रूर करना चाहता है चाइना, और रिसर्च के मकसद से यहाँ पर इन बंदरों को ख़रीद रहा है और ख़ुद से यहाँ पर मतलब कोशिश कर रहा है कि जल्द से जल्द ये बंदर श्रीलंका के अंदर पहुँच जाएँ, सॉरी चाइना के अंदर पहुँच जाएँ, क्योंकि अपने यहाँ पर जो बंदर थे वो ख़त्म कर चुका है वैक्सीन की टेस्टिंग कर करके। हालांकि श्रीलंका के अंदर में कई सारी और एजेंसीज़ है जो कि एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन की बात करती हैं, वो यहाँ पे श्रीलंका की कड़ी निंदा भी कर रही हैं कि ये बहुत गलत बात है। और आप क्या एक्सक्यूज़ दे रहे हो कि यहाँ पे बंदर जो है काफ़ी ज़्यादा जो है हड़दम मचा रहे हैं, एग्रीकल्चर सेक्टर को बर्बाद कर रहे हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। हम लोगों ने, क्योंकि उन रिपोर्ट्स जो खासकर वो जो एजेंसीज जो एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन को लेकर काम करती हैं श्रीलंका के अंदर में, उन्होंने निंदा करते हुए ये बोला है आप उल्टा बोल रहे हो, आप ये देखो कि जो इनके इलाके हैं बंदर के, वहाँ पर लोग जो है घुसते चले जा रहे हैं, ह्यूमन हैबिटेशन जो है लगातार इंक्रीज़ होता हुआ चले जा रहा है, जिसकी चक्कर में अब वो जानवर कहाँ जाएं, अब वो यहाँ पर अपने एरिया से निकल रहे हैं, तो उसके बाद ये सारे के सारे इश्यूज़ होते हुए नज़र आ रहे हैं। आपको इसको मैनेज करना चाहिए, ना कि इसको मैनेज करने का एक हल यह है कि बंदर उठाकर सीधा बेच दो दूसरे कंट्री को, ठीक है। तो ऐसा यहाँ पर काफ़ी सारी जो एनवायरनमेंट को लेकर एजेंसीज काम करती हैं उनका यहाँ पर कहना है। बट ये इशू क्या था इसको समझ लेना, ये हम लोगों ने क्लियर किया। उसके बाद जैसा मैंने आपको बोला है कि आईयूसीएन स्टेटस ज़रूर ध्यान रखना, ये आपसे पूछा जा सकता है। सवाल ये उठता है क्या ऐसा होता रहता है? देखो ऐसा हुआ भी है पहले, है ना, चाइना ने गधे ही मंगाए थे, आपको पता होगा।
है ना। पाकिस्तान से चाइना ने जो डोंकी हैं, जो गधे हैं, वो इंपोर्ट किए थे। गधे के साथ साथ यहाँ पर जो डॉग्स हैं, जो कुत्ते हैं, वो इंपोर्ट किए थे। तो ऐसा यहाँ पर चाइना करता हुआ आया है। और उस समय पर चाइना ने बोला था कि इन जानवरों का हम जो यूज़ करेंगे वो चाइना के ट्रेडिशनल मेडिसिन्स में यूज़ करेंगे। जैसे इंडिया में आयुर्वेदा सिस्टम है, वैसा चाइना में ट्रेडिशनल चाइनीज़ मेडिसिन सिस्टम है, तो उसके अंदर यहाँ पर इन मेडिसिन, इन एनिमल्स का यूज़ करने वाले हैं, ऐसा यहाँ पर चाइना की साइड से एक स्टेटमेंट भी दिया गया था। क्लियर हो गया, आगे आते हैं। नाउ अगला आर्टिकल काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसको आप लोग जीएस पेपर नंबर टू और थ्री दोनों के पॉइंट ऑफ व्यू से लिंक कर सकते हो। बात की जा रही है नॉर्थ ईस्ट इंडिया की। बहुत समय बाद आज हम लोग नॉर्थ ईस्ट इंडिया की चर्चा करेंगे। आज हमारे Newspaper में दो इंपॉर्टेंट आर्टिकल हैं नॉर्थ ईस्ट इंडिया से रिलेटेड। पहला तो यह है, इसको मैं बहुत डिटेल से डिस्कस करने वाला हूँ, बस खाली चीज़ों को अच्छे से सुनते हुए चलना। तो नॉर्थ ईस्ट इंडिया को अपना पहला जो एम्स है वो मिल चुका है। एम्स मतलब All India Institute of Medical Science. तो एम्स यहाँ पे पहला आ चुका है नॉर्थ ईस्ट इंडिया में, उसका उद्घाटन आप देख पाओगे हमारे पीएम मोदी ने कर दिया है कल के दिन गुवाहाटी में, यानी कि असम के अंदर इस एम्स को बनाया गया है। 3400 करोड़ से ज़्यादा का खर्चा आया है, बट यहाँ पर एम्स आ चुका है और इसमें काफ़ी सारी फैसिलिटीज़ बताई जा रही हैं। लगभग 750 से ज़्यादा बेड्स की कैपेसिटी है इसके अंदर में। उसके बाद में 30 आयुष बेड्स हैं और साथ ही साथ में बोला जा रहा है कि हर साल लगभग 100 एमबीबीएस स्टूडेंट्स को भी यहाँ पर ये एडमिट करेगा एम्स। ठीक है, बाकी पीएम मोदी ने नॉर्थ ईस्ट इंडिया के इंपॉर्टेंस के बारे में समझाया है कि देखो ये जो पूरा का पूरा रीजन है ये भारत के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हालांकि यहाँ पर इंडिया की ओवरऑल इंडिया की जो कनेक्टिविटी है नॉर्थ ईस्ट इंडिया के साथ में, वो थोड़ा सा कनेक्टिविटी हमारा कमज़ोर हो जाता है, बट इसको हम लोग यहाँ पर वहाँ पे प्रॉपर डेवलपमेंट करके भी इसको पूरा कर सकते हैं। मैं आपको एक मैप दिखाता हूँ। दोस्तों, जब हम लोग बात कर रहे होते हैं नॉर्थ ईस्ट इंडिया की, तो आपको यहाँ पर ये पूरा नॉर्थ ईस्ट इंडिया का मैप देखने को मिलेगा, जहाँ पर आपको सेवन सिस्टर्स नज़र आएंगी। ये सात बहनें और एक भाई, ठीक है, ऐसे याद रखो। सेवन सिस्टर्स में अरुणाचल प्रदेश, असम, फिर उसके बाद नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा और मेघालय, ये सेवन सिस्टर्स हो गए। इधर यहाँ पर सिक्किम, एक ब्रदर हो गया। तो ये पूरा का पूरा नॉर्थ ईस्ट इंडिया का रीजन देखने को मिलेगा। यह है असम, और ये जो पर्टिकुलर रीजन आपको येलो कलर का नज़र आ रहा है ये वेस्ट बंगाल का रीजन है और ये सिलीगुड़ी कॉरिडोर है। सिलीगुड़ी कॉरिडोर पता है ना आपको, जिसको हम लोग चिकन नेक कॉरिडोर के नाम से भी जानते हैं। ये एक छोटा सा हिस्सा है जिस हिस्से की वजह से कह सकते हो पूरा का पूरा नॉर्थ ईस्ट इंडिया भारत के साथ में कनेक्टेड है। और नॉर्थ ईस्ट इंडिया का इंपॉर्टेंस हमारे लिए कितना ज़्यादा है अब वो समझते हैं। आज से कुछ टाइम पहले मैंने आर्टिकल डिस्कस किया था आपके साथ में, आज हम लोग इसको फिर रिवाइज करेंगे और बहुत सारी बातें आपको जानने को मिलेंगी। मेंस के लिए इंपॉर्टेंट है और मेंस में आपसे सवाल बन सकता है, तो मैं डिटेल से ये सारी चीज़ें कवर करने वाला हूँ। जब बात करते हैं नॉर्थ ईस्ट इंडिया की, तो सेवन सिस्टर्स और एक ब्रदर, यहाँ पर आप कह सकते हो ये पूरा का पूरा जो सारे जो स्टेट्स हैं ये मिलकर नॉर्थ ईस्ट इंडिया बनाते हैं। ठीक है, उसके बाद में नॉर्थ ईस्ट इंडियन स्टेट्स की जब बात करते हैं ना, तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रीजन है ये। Important region in the sense, आज तक ना इस रीजन के ऊपर इतना फोकस नहीं किया गया, बट इस रीजन में पोटेंशियल बहुत ज़्यादा है। यहाँ का आप देख पाओगे जो पूरा बायोडाइवर्सिटी है, है ना, आपने ज़्यादातर नेशनल पार्क्स देखे होंगे, उस एरिया में ही देखने को मिल जाते हैं। वन ऑन राइनोज जो कि यहाँ पर काजीरंगा नेशनल पार्क में पाए जाते हैं, पोबीतोरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में पाए जाते हैं। तो इस रीजन का जो फ्लोरा और फौना है वो अल्टीमेट लेवल पर, यानी कि अलग अलग प्लांट्स की स्पीशीज़ पाई जाती हैं, अलग अलग एनिमल्स की स्पीशीज़ यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं। तो हमारे भारतीय संविधान में छठे शेड्यूल में कह सकते हो कि सारी चीज़ें मेंशन की गई हैं कि कैसे यहाँ पर जो ये नॉर्थ ईस्ट इंडियन स्टेट्स हैं, यहाँ का जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो होगा। तो एडमिनिस्ट्रेशन के प्रोविजंस को लेकर सारी बातें हमारे संविधान के छठे शेड्यूल में मेंशन की गई हैं। बात क्लियर हो गई। जब बात करते हैं नॉर्थ ईस्ट की, तो नॉर्थ ईस्ट आज के समय पर हमारे देश में जितनी भी पॉपुलेशन है उसकी 3.8 पॉपुलेशन तक का घर है, यानी कि जितनी आबादी है देश की उसकी 3.8% पॉपुलेशन नॉर्थ ईस्ट इंडिया में आज के समय में रह रही है। और अगर हम लोग अपने पूरे देश का जोग्राफिकल एरिया बात करें, यानी ज़मीन का हिस्सा जितना है, तो उसका 8% हिस्सा बेसिकली नॉर्थ ईस्ट इंडिया कहलाता है। ठीक है, हालांकि नॉर्थ ईस्ट इंडिया यहाँ पर हमारे सिलीगुड़ी कॉरिडोर के साथ में कनेक्टेड है। वेस्ट बंगाल एक छोटी सी ज़मीन है, इस प्रकार से यहाँ पर आप देख पाओगे सिलीगुड़ी कॉरिडोर से यहाँ पर ऐसे करके नॉर्थ ईस्ट इंडिया आपको कनेक्टेड देखने को मिल जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर यह सिलीगुड़ी कॉरिडोर है और इसको हम लोग चिकन नेक कॉरिडोर के नाम से भी जानते हैं। बात क्लियर हो गई है, आगे आते हैं। बात यह है कि नॉर्थ ईस्ट इंडिया में अभी तक ना इतना ज़्यादा डेवलपमेंट किया नहीं गया, बहुत लंबे समय से इतना ज़्यादा काम नहीं किया गया, इस वजह से कहीं ना कहीं वो पूरे इंडिया से ना हिस्सा थोड़ा अलग अलग रहता था। बट अभी मेनली फोकस किया जा रहा है कि पूरे नॉर्थ ईस्ट इंडिया को भारत में इंटीग्रेट किया जाए पूरी तरह से, और वो कैसे कर सकते हैं, वहाँ पे प्रॉपर डेवलपमेंट करके। हमें अटेंशन देना होगा उस एरिया में पॉलिटिकल, इकोनॉमिक, सोशल और टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट में, वहाँ पर खासकर डेवलपमेंट पे, वहाँ पे विकास लंबे समय से इतना ज़्यादा देखने को मिला नहीं है, तो इसके ऊपर मेन फोकस करना पड़ेगा। ठीक है, अब आप लोग सोच रहे होंगे ऐसा क्यों, नॉर्थ ईस्ट इंडिया का इतना बड़ा इंपॉर्टेंस क्या है, इतना महत्व क्या है। देखो अब इसको समझते हैं। इंपॉर्टेंस इतना ज़्यादा है कि अगर आप समझो इंडिया को अगर पूरे ईस्टर्न वर्ल्ड के साथ में कोई चीज़ कनेक्ट कर रही है, जोड़ रही है, तो वो नॉर्थ ईस्ट इंडिया है। कैसे? ये वाला मैप देखो, यहाँ पर आपको ये वर्ल्ड मैप दिखाई पड़ेगा। इसको मैं थोड़ा जूम करता हूँ, थोड़ा ब्लर है लेकिन समझने के लिए काफ़ी है। पहले मैं एक जो पोर्शन है वो ड्रॉ कर देता हूँ। ठीक है, तो ये भारत का यहाँ पर नॉर्थ ईस्ट इंडिया का मैप हो गया। ठीक है, अगर यहाँ पे आप देखोगे जो ये पूरा ईस्टर्न वर्ल्ड है, चाइना, इधर यहाँ पर आसियान कंट्रीज़ हो गई, जापान हो गया, ये पूरा का पूरा जो ईस्टर्न वर्ल्ड है, इसके साथ में इंडिया की जो कनेक्टिविटी है ना, वो ये नॉर्थ ईस्ट इंडिया की वजह से ही हो पा रही है। ठीक है, अगर ये रीजन ना होता तो इंडिया यहीं तक सीमित हो जाता। ठीक है, बात क्लियर हो गई। तो ये जो रीजन है इसका इंपॉर्टेंस देख रहे हो, यहाँ से म्यांमार से कनेक्टेड है, फिर म्यांमार के साथ में आप कह सकते हो ये जो ओवरऑल द ईस्टर्न वर्ल्ड है उसके साथ में कनेक्टेड है।
तो पहला सबसे बड़ा इंपॉर्टेंस। दूसरा यहाँ पर cultural significance. North east India में आप देख पाओगे ना, जो कल्चर है वो बहुत ही ज़्यादा डाइवर्स है। पूरे दुनिया भर में ऐसा यहाँ पर डाइवर्स कल्चर नहीं देखने को मिलेगा। बहुत अलग अलग तरीके की यहाँ पर जो फेस्टिवल्स हैं, अलग अलग तरीके की जो ट्राइब्स हैं वो आपको देखने को मिल जाएंगी। 200 से ज़्यादा ट्राइब्स केवल और केवल नॉर्थ ईस्ट इंडिया में पाई जाती हैं। आपने बहुत सारे पॉपुलर फेस्टिवल्स के नाम सुने होंगे। हॉर्नबिल फेस्टिवल काफ़ी लोग अटेंड करने जाते हैं, नागालैंड का हॉर्नबिल फेस्टिवल। उसके बाद में सिक्किम का पांग लापसोल। अभी यहाँ पर असम के अंदर में बिहू बिहू फेस्टिवल जो है वो सेलिब्रेट किया जा रहा है। आगे मैं इस फेस्टिवल के बारे में डिस्कशन भी करूँगा। तो ऐसे कई सारे फेस्टिवल्स हैं जिनका यहाँ पर बहुत ज़्यादा सेलिब्रेशन होता है। दुनिया भर में लोग जानते हैं कि हाँ ये कितने पॉपुलर फेस्टिवल्स हैं। बाकी यहाँ पर नॉर्थ ईस्ट इंडिया की खास बात है, इस रीजन को हम लोग डॉरी फ्री जोन के नाम से भी जानते हैं। यानी कि जैसे ओवरऑल सभी जगह पर दहेज प्रथा की जो है ना वो चलता रहता है, वैसा यहाँ पर आपको नॉर्थ ईस्ट इंडिया में नहीं देखने को मिलेगा। कल्चर बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर रिच है। अभी मैं बिहू की बात कर ही रहा था, असम का जो बिहू है यहाँ पे फोल्क डांस वगैरह आप लोग देख पाओगे, ये किया जाता है। आगे मैं वैसे अभी डिटेल से बताऊंगा, तो थोड़ी देर वेट करो उसके लिए, ठीक है। बाकी मणिपुर के अंदर में भी आप देख पाओगे एक ट्रेडिशन है नेचर की वर्शिप करना, जो हमारा प्रकृति है उसकी पूजा करना है ना। बहुत सारे जो पवित्र पेड़ पौधे हैं उनकी यहाँ पर पूजा की जाती है। तो इस प्रकार के फेस्टिवल्स यहाँ पे नॉर्थ ईस्ट इंडिया में सेलिब्रेट हो रहे हैं। फिर उसके बाद में ये तो आपने इंपॉर्टेंस समझा। दूसरा इंपॉर्टेंस आ जाता है इकोनॉमिक सिग्निफिकेंस, यानी इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव से भी नॉर्थ ईस्ट इंडिया बहुत इंपॉर्टेंट है। ये जो रीजन है ना, ये नेचुरल रिसोर्सेज के मामले में भरपूर मात्रा में रिच रीजन माना जाता है। और खासकर टी ओ टी, टी ओ टी मतलब टी ऑयल टिम्बर। चाहे हम लोग बात कर रहे हो चाय की पत्ती की, हम लोग बात कर रहे होंगे ऑयल की, या फिर हम लोग बात कर रहे होंगे लकड़ियों की, तो इन तीनों ही मामले में ये रीजन रिच माना जाता है। बहुत ज़्यादा मात्रा में ये चीज़ें यहाँ पर पाई जाती हैं। फिर उसके बाद में यहाँ पर मेंशन किया गया है कि लगभग ये एरिया एक पावर हाउस है, जहाँ पर हम लोग 50,000 मेगावाट तक का हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर जनरेट कर सकते हैं। इतनी पोटेंशियल इस रीजन में देखने को मिल जाती है, क्योंकि इस रीजन में जो फॉसिल फ्यूल है उसके भंडार भरपूर मात्रा में है, ठीक है। तो इसलिए भी नॉर्थ ईस्ट इंडिया इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो कल्चरल इंपॉर्टेंस समझ में आया। बाकी यहाँ पर आपको इंडिया के लिए क्या इंपॉर्टेंस है वो समझ में आया है ना, कनेक्शन के लिए। फिर उसके बाद में इकोलॉजिकल इंपॉर्टेंस समझाया गया कि यानी कि एनवायरनमेंट के लिए कितना इंपॉर्टेंट है। नॉर्थ ईस्ट इंडिया एक कह सकते हो यहाँ का जो बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट है, जैसे मैं आपको बता चुका हूँ कि कई सारे प्लांट्स और एनिमल्स आपको देखने को मिल जाएंगे जो कि अलग अलग प्रजाति के यहाँ पर पाए जाते हैं। कुछ ऐसे एनिमल्स भी हैं जो कि केवल इसी रीजन में पाए जाते हैं। तो ये था यहाँ पर इसका इंपॉर्टेंस। अब बात यहाँ पर यह है कि ये जो पूरा रीजन है ना, ये बहुत सारी चुनौतियों को फेस कर रहा है, बहुत सारे चैलेंजेस पिछले कुछ समय पर इस रीजन ने फेस किए हैं। जैसे पहला जो रीज पहला जो चैलेंज है वो है isolation from the rest of India.
यानी इंडिया का जो बाकी हिस्सा है ना, जो बाकी सारे स्टेट्स हैं, northern region, southern region, Himalayas, तो ये जो पूरा रीजन है, ये जो कहीं ना कहीं रीजन है काफ़ी अलग रह गया नॉर्थ ईस्ट इंडिया से, ठीक है। तो ये यहाँ पर पहला चैलेंज है, क्योंकि इतना ज़्यादा डेवलपमेंट वहाँ पे नहीं हुआ, इतना ज़्यादा कनेक्शन के ऊपर काम नहीं किया गया, ट्रांसपोर्ट लिंकेज इतना ज़्यादा बढ़िया नहीं देखने को मिलेगा। इस चक्कर में नॉर्थ ईस्ट इंडिया बाकी इंडिया के हिस्से से थोड़ा थोड़ा अलग सा रह गया, ऐसा यहाँ पर मेंशन किया जाता है, ठीक है। फिर यहाँ पर और भी बहुत सारे चैलेंजेस हैं, जैसा आपने देखा होगा कई बार अभी जून के समय पर, पिछले साल जून के समय पर, जुलाई के समय पर बहुत ज़्यादा बाढ़ आई थी असम वगैरह के अंदर में। तो अभी यहाँ पर क्या होता है, बाढ़ वगैरह की सिचुएशन या लैंडस्लाइड्स जो हैं वो सबसे ज़्यादा यहाँ पे नॉर्थ ईस्ट इंडिया में देखने को मिलते रहते हैं। फिर उसके बाद में एक और बहुत बड़ा चैलेंज है कि यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर की काफ़ी ज़्यादा कमी है, जैसे प्रॉपर रोड्स नहीं है, वाटरवेज नहीं है, प्रॉपर एनर्जी वहाँ पर नहीं देखने को मिल जाएगी, है ना, एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस प्रॉपर नहीं है, हेल्थ फैसिलिटीज़ वहाँ पर नहीं है। तो ये जो इंफ्रास्ट्रक्चर है ये बहुत ज़रूरी इंफ्रास्ट्रक्चर है किसी भी रीजन के लिए, एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है वहाँ के पूरे ओवरऑल डेवलपमेंट के लिए, इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए, ह्यूमन डेवलपमेंट के लिए। लेकिन अगर ये इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं होगा तो कहीं ना कहीं वो एरिया कहीं ना कहीं पीछे रह जाएगा और वही सिचुएशन नॉर्थ ईस्ट इंडिया के साथ में देखने को मिल गई है, ठीक है। फिर उसके बाद में एक और सबसे बड़ा प्रॉब्लम है वो है इंडस्ट्रियल ग्रोथ इतना तेज़ी से नहीं हुआ। जैसा पूरे भारत में यहाँ पर इंडस्ट्रियल ग्रोथ देखने को मिला नॉर्थ रीजन में, उसके बाद में साउथ रीजन में, वैसा नॉर्थ ईस्ट इंडिया के अंदर में नहीं देखने को मिला, ठीक है। देश की आज़ादी के बाद में, ठीक है, बंटवारे के बाद में नॉर्थ ईस्ट इंडिया जो है यहाँ पर आप देख पाओगे इंडस्ट्रियल सेक्टर ज़्यादा तेज़ी से ग्रो नहीं हुआ, इसके चक्कर में भी यहाँ पे प्रॉपर डेवलपमेंट हुआ नहीं है। तो आज के समय पर इसी चीज़ के ऊपर थोड़ी ज़्यादा मांग है कि भाई यहाँ पर थोड़ा इन्वेस्टमेंट वगैरह किया जाए और इन्वेस्टमेंट करने के बाद में थोड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर ज़्यादा फोकस किया जाए ताकि लोगों को वहाँ पर एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ भी मिलें, साथ ही साथ में उस एरिया का इकोनॉमिक डेवलपमेंट और बेहतरीन तरीके से हो। वैसे एक और बहुत बड़ा चैलेंज है नॉर्थ ईस्ट इंडिया में, वो है टेरिटोरियल कॉन्फ्लिक्ट्स। यानी कि जितने स्टेट्स मैंने आपको बताए थे ना, उन स्टेट्स में आपस में बॉर्डर को लेकर काफ़ी बार बहुत सारे विवाद देखने को मिल जाते हैं। जैसे असम और मिजोरम का बॉर्डर डिस्प्यूट, क्योंकि एक समय पर असम बहुत बड़ा स्टेट हुआ करता था, असम में से ही कई सारे नॉर्थ ईस्ट इंडिया के जो स्टेट्स हैं वो निकल कर आए हैं। तो असम के साथ में जो बॉर्डर को लेकर विवाद है वो कई सारे राज्यों के देखने को मिल जाते हैं और इस विवाद की वजह से यहाँ पर आप कह सकते हो और भी इशूज़ होने लगते हैं। इस पूरे एरिया में इंसर्जेंसी वगैरह भी आपको देखने को मिलेगी, टेररिज्म भी थोड़ा बढ़ चुका है। जैसे नागालैंड में आपको देखने को मिलेगा कई सारे ग्रुप्स ऐसे देखने को मिलेंगे जो कि मांग करते हैं नागालैंड को अलग करने की। कहीं ना कहीं पूरे नॉर्थ ईस्ट इंडिया में छोटी छोटी अलग अलग जगह पर वो रीजन को अलग करने की मांग उठती रहती है, है ना। तो ये जो इशू है वो थोड़ा सा यहाँ पर देखने को मिल जाता है। बात क्लियर हो गई। बाकी यहाँ पर मैंने आपको इंपॉर्टेंस समझाया, चैलेंजेस समझाए। क्वेश्चन ये आता है कि सरकार कुछ नहीं कर रही है। देखो, गवर्नमेंट ने कई सारे इनिशिएटिव्स उठाए हैं नॉर्थ ईस्ट इंडिया के अंदर में डेवलपमेंट करने के लिए। फॉर एग्जांपल, इंफ्रास्ट्रक्चर को बढ़ाने के लिए भारत माला परियोजना को चलाया गया।
रीजनल कनेक्टिविटी स्कीम को चलाया गया। कनेक्टिविटी को और इम्प्रूव करने के लिए कालादान मल्टी मॉडल ट्रांजिट प्रोजेक्ट को बनाया गया है। इंडिया, म्यांमार, थाईलैंड को जोड़ने वाला एक हाईवे बनाया जा रहा है। टूरिज्म के लिए यहाँ पर स्वदेश दर्शन स्कीम को चलाया जा रहा है। उसके बाद में ऐसी और digital north east vision 2022, national bamboo mission, इस प्रकार से कई सारे और जो मिशन है वो यहाँ पर इनिशिएटिव्स है सरकार ने चला रखे हैं नॉर्थ ईस्ट इंडिया के डेवलपमेंट के लिए। ठीक है, बात क्लियर हो गई। तो 10 मिनट लगे हैं, लेकिन आर्टिकल का इंपॉर्टेंस आप समझ रहे होंगे बहुत ज़्यादा है, मेंस के लिए खासकर बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन डायरेक्टली बन सकता है। आगे आते हैं ना दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले मेक श्योर करना वीडियो पे जो लाइक का बटन है उसको प्रेस कर देना। एक छोटा सा टारगेट है हमारा फाइव के प्लस लाइक्स का, जिसको आप अचीव करवा सकते हो। साथ ही साथ में मेरे साथ में इंस्टाग्राम पे कनेक्ट कर सकते हो। इंस्टाग्राम पे जाना, सर्च बॉक्स में लिखना Deepak Yadav Education, आपको ये प्रोफाइल मिलेगा जहाँ पे बारह हज़ार से ज़्यादा लोग जुड़ चुके हैं। आप भी मेरे साथ में पर्सनली जुड़ सकते हो। नाउ अगले आर्टिकल पर आते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल भी रेलिवेंट होने वाला है और प्रीलिम्स में इस टॉपिक को लेकर पहले भी सवाल बन चुका है। वो सवाल कैसा था वो भी हम आगे डिस्कस करेंगे। आर्टिकल क्या बोलता है? Drones to deliver life saving drugs to Chardham pilgrims. हम बात करें चारधाम की, खासकर छोटा चारधाम की। छोटा चारधाम की बात करते हैं तो कौन सा चारधाम है? केदारनाथ, बद्रीनाथ, गंगोत्री, यमुनोत्री। इन चार इंपॉर्टेंट पवित्र स्थल को कनेक्ट करता है ये छोटा चारधाम। ठीक है, तो हुआ क्या है कि अब इस चारधाम की यात्रा पर कई सारे लोग निकलते हैं, हर साल बहुत सारे श्रद्धालु जाते हैं और काफ़ी ऊंचाई पर है। आपने देखा होगा कि लगभग दस हज़ार फीट की ऊंचाई पर यह पूरा का पूरा पवित्र स्थल स्थित है गढ़वाल हिमालयाज़ में। तो लोग जाते हैं तो वहाँ पर कई सारे लोग ना आ, कह सकते हो कि उस रीजन से फैमिलियर नहीं होते, तो उनको प्रॉब्लम्स होने लगती हैं। और ऐसा हुआ भी है, ऐसा यहाँ पर देखने को मिला है साल 2022 में कि कई सारे लोग बीमार पड़ गए थे, है ना, ऊंचाई पर जाने के बाद में, एक माउंटेन की ऊंचाई पर जाने के बाद में, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा ऊंचा रीजन हो गया हमारे नॉर्मल रीजन से। तो जब लोग बीमार पड़ रहे हैं, और ऐसा नहीं है पहली बार 2022 में हुआ था, ऐसा 2019 से चलता हुआ रहा है, 2019, 18, 17, अब और पहले से देखोगे तो हर साल कई लोग बीमार पड़ जाते हैं वहाँ पर जाते ही। तो उनके लिए कुछ फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करवाई जा रही हैं। यहाँ पर बोला जा रहा है ड्रोन्स का हम यूज़ करेंगे ताकि जान बचा सकें, ऐसी दवाइयाँ हम वहाँ पे डिलीवर कर सकें, ताकि यहाँ पे जो श्रद्धालु हैं उनकी जो जान है वो उसका कोई ख़तरा ना हो, प्लस उनकी अगर तबीयत वबीयत ख़राब होती है तो आराम से यहाँ पर उनको एक प्रॉपर ट्रीटमेंट दिया जा सके। उसके लिए यहाँ पर ड्रोन्स का यूज़ करके दवाइयों को डिलीवर किया जाएगा, यह डिसीजन यहाँ पर लिया गया है। ठीक है, बात क्लियर हो गई। बोला यह भी गया है कि पिछले कुछ समय में जो 2022 की केदारनाथ यात्रा चली थी ना, वहाँ पे 27 दिनों के अंदर अंदर 120 लोगों की जान चली गई थी। ये कह सकते हो एक ऑल्टीट्यूड ज़्यादा होने की वजह से, क्योंकि जितना ऊपर जाओगे थोड़ा यहाँ पर सांस लेने में तकलीफ़ होने लगती है। तो अब होगा क्या कि ये जो दवाइयाँ हैं वो डिलीवर की जाएंगी ताकि यहाँ पर लोगों को एक प्रॉपर सपोर्ट दिया जा सके। लेकिन किस चीज़ का यूज़ किया जा रहा है? ड्रोन का। तो एक आपके पास में बहुत बड़ा एग्जाम्पल भी है कि ड्रोन का यूज़ कैसे कर सकते हैं। तो आप सीधा सीधा एक लाइव एग्जाम्पल देकर बता सकते हो कि यहाँ ड्रोन का यूज़ ऐसे किया गया है, तो ऐसे भी यहाँ पर हो सकता है।
दवाइयों को डिलीवर करने में। समझ गए? अब देखो ड्रोन्स के बारे में थोड़ा और जानना है, क्योंकि जीएस पेपर नंबर टू और थ्री के अंदर में आपके सिलेबस में डिफेंस टेक्नोलॉजी का टॉपिक वगैरह मेंशन किया गया है और हाल ही में भी हम लोगों ने ड्रोन्स के बारे में कई सारे जो आर्टिकल्स हैं वो देखे हैं। ड्रोन को हम लोग यहाँ पर बोलते हैं एक अनमैन्ड एयरक्राफ्ट, यानी कि देखो इसमें कोई इंसान नहीं बैठा है, रिमोट से कंट्रोल करके यहाँ पर इस ड्रोन को चलाया जा रहा है और जो सामान वगैरह है यहाँ पर इससे डिलीवर किया जाता है। इवन पहले यहाँ पर हम लोग ड्रोन का खासकर मिलिट्री पर्पज़ से ही यूज़ कर रहे थे, हमारे मिलिट्री पर्पज़ के लिए, डिफेंस पर्पज़ के लिए यहाँ पर इसका यूज़ किया जाता था, बट धीरे धीरे यहाँ पर इसके जो पर्पज़ है वो इंक्रीज़ होते चले जा रहे हैं। ड्रोन का हम कहाँ कहाँ पर यूज़ कर सकते हैं, खासकर डिफेंस सेक्टर में, है ना। मान लो यहाँ पर टेररिस्ट अटैक के अगेंस्ट में यहाँ पर ड्रोन का यूज़ किया जा सकता है। उसके बाद में किसी एरिया को यहाँ पर अच्छे से एनालाइज करना है तो वहाँ पे ऊपर उस एरिया के ऊपर में ड्रोन को उड़ाने के बाद में उस उस एरिया का जो डेटा है वो कलेक्ट किया जा सकता है। और अब तो यहाँ पर हेल्थ केयर डिलीवरी पर्पज़ के लिए भी यूज़ हो रहा है, जैसा मैंने आपको ऊपर बताया एग्जाम्पल के तौर पर। जो हमारी मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन है, इन्होंने तेलंगाना के अंदर में एक प्रोजेक्ट को अप्रूवल भी दिया था, जहां पर ड्रोन का यूज़ करके जो रिमोट एरियाज़ है जहां पर पहुंचना थोड़ा मुश्किल है, वहां पर वैक्सीन्स डिलीवर किए गए थे कोविड के समय में। तो इस वजह से यहाँ पर तो हेल्थ केयर पर्पज़ के लिए भी ड्रोन्स का यूज़ हो रहा है। और हेल्थ केयर पर्पज़ के साथ साथ एग्रीकल्चर सेक्टर में, एग्रीकल्चर सेक्टर में कीटनाशक जो पेस्टिसाइड्स होते हैं उसका आप छिड़काव कर सकते हो ड्रोन से। तो ड्रोन्स की मदद से एग्रीकल्चर सेक्टर में भी काफ़ी सारे काम किए जा रहे हैं, ठीक है। उसके बाद में मॉनिटरिंग, या मैं आपको बता ही चुका हूँ कि किसी एरिया की मैपिंग करना, किसी एरिया का डेटा कलेक्ट करना, है ना, तो वो काम भी यहाँ पर जो ड्रोन्स है वो कर रहे हैं। निगरानी रखने का भी काम करते हैं, जंगलों पर निगरानी रखने का काम कर सकते हैं, कोई यहाँ पर पॉल्यूशन है उसको मॉनिटर करने का काम कर सकते हैं, या कहीं पर जंगल के अंदर में शिकार हो रहा है तो उसको मॉनिटर करने का काम कर सकते हैं। तो ड्रोन्स का यूज़ हर तरीके से किया जा सकता है, ये आपने देखा है। बट ऐसा नहीं है कि यहाँ पर इसका जब यूज़ बढ़ रहा है तो अच्छी बात है, इसमें कुछ प्रॉब्लम्स भी नज़र आती हैं, कुछ दिक्कतें हैं। दिक्कत क्या है कि ड्रोन्स का यूज़ जैसे जैसे दुनिया भर में बढ़ रहा है ना, इससे अटैक्स भी बढ़ते जा रहे हैं। आपने देखा होगा इंडिया में खासकर जम्मू में ड्रोन अटैक हुआ था, है ना। पाकिस्तान की साइड से कई बार जो ड्रोन है उससे अटैक करने की कोशिश की जाती है, है ना। कई बार ड्रोन के माध्यम से जो हथियार है वो इंडिया में भेजने की कोशिश की जाती है पाकिस्तान की साइड से। तो इसका यूज़ जो है वो गलत तरीके से भी किया जा सकता है, क्योंकि दिक्कत यह है कि ड्रोन्स को परचेज़ करना बहुत आसान है और आसान के साथ साथ बहुत सस्ता मिलता है ड्रोन, है ना। चीपर कॉस्ट में ये ड्रोन्स मिल जाते हैं। तो जैसे यहाँ पे अगर कोई दूसरा हथियार परचेज़ कर रहा हो तो उसके लिए थोड़ा ज़्यादा पैसा खर्च करना है, बट ड्रोन्स के लिए कम पैसे में यहाँ पर आपको ये ड्रोन मिल सकता है और उसी के माध्यम से आप वेपन्स को कहीं पर भी डिलीवर कर सकते हो, बाकी सारे काम भी कर सकते हो, ठीक है। अब आप कहोगे कि सर इसका बात का कोई सेंस है क्या, मतलब इतना पढ़ना कोई ख़ास बात नहीं थी, ये कोई इंपॉर्टेंट नहीं है। देखो इंपॉर्टेंट है, UPSC ने 2020 में ऐसे यहाँ पर एक लॉजिकल वे में क्वेश्चन पूछ लिया था। क्वेश्चन यह था कि कंसिडर द फॉलोइंग एक्टिविटीज़। आपको यहाँ पर तीन प्रकार की एक्टिविटी दी गई है और पूछा गया है कि अगर हम लोग बात करें प्रेजेंट लेवल पर, ये जो एक्टिविटीज़ है जो तीनों ऊपर दी गई हैं, इनमें से कौन कौन सी एक्टिविटी है जो कि सक्सेसफुली ड्रोन का इस्तेमाल करके की जा सकती हैं? सक्सेसफुली ड्रोन का इस्तेमाल करके। पहली एक्टिविटी यहाँ पर है कि हम लोग अपने फसल की जो फील्ड है, जहाँ पर हमने एक ज़मीन पर खेत में जो फसल उगा रखा है, वहाँ पे हम लोग ड्रोन के माध्यम से कीटनाशक का छिड़काव कर सकते हैं। क्या ये सही है? बिल्कुल सही है, अभी हमने डिस्कस किया था एग्रीकल्चर सेक्टर में यूज़ किया जा सकता है। दूसरा देखो, जो हमारे एक्टिव वॉल्केनोज होते हैं, जो ज्वालामुखी होते हैं, उसको ऊपर से इंस्पेक्ट किया जा सकता है, यानी कि उसके ऊपर ड्रोन उड़ाकर उसकी जो इंस्पेक्शन है वो की जा सकती है, देखा जा सकता है उसको एक बार। तो ये बिल्कुल सही है, ये भी किया जा सकता है, ऑब्वियस बात है। इसमें प्रॉब्लम क्या है? अगर हम लॉजिक लगाएं तो इसमें प्रॉब्लम क्या है, है ना? वॉल्केनो के ऊपर यहाँ पे ड्रोन उड़ाकर उसकी इमेजेस, उसका जो डेटा है वो मॉनिटर किया जा सकता है, बिल्कुल किया जा सकता है। थर्ड स्टेटमेंट देखो, जो यहाँ पर स्प्राउटिंग वेल्स होती हैं, स्पाउटिंग वेल्स, स्पाउटिंग वेल्स मतलब जो फुहारा छोड़ती हैं ऊपर, है ना, वेल्स जो होती हैं ना वो ऊपर बहुत अच्छे से फुहारा छोड़ती हैं, तो उन वेल्स का हम ब्रीथ सैंपल कलेक्ट कर सकते हैं क्या ड्रोन के माध्यम से, ताकि उनका डीएनए एनालिसिस किया जा सके। तो ये भी यहाँ पर करेक्ट ही देखने को मिलेगा। तो तीनों के तीनों यहाँ पर जो एक्टिविटीज़ है वो की जा सकती हैं। नीचे ऑप्शन को अगर आप देखोगे तो आपका ऑप्शन नंबर डी जो है वो सही है, वन टू एंड थ्री। तो ये कहाँ तीनों के तीनों काम ड्रोन से किए जा सकते हैं। ठीक है, बात क्लियर हो गई, आगे आते हैं। नाउ नेक्स्ट आर्टिकल भी रेलिवेंट होने वाला है। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे असम के अंदर में बिहू जो फेस्टिवल है उसका सेलिब्रेशन चल रहा है। कल ये पूरा दिन सेलिब्रेशन चला है। गुवाहाटी के अंदर में जो सारू सजाई स्टेडियम है वहाँ पर कई हज़ार लोग इकट्ठे हुए थे, कई परफॉर्मर्स थे, वेमेन थी, जो ड्रम बजाने वाले लोग थे, बहुत हज़ारों की कगार में लोग इकट्ठे हुए थे और पूरी तरह से धूमधाम से इस फेस्टिवल को सेलिब्रेट किया गया। यहाँ पर आप देख पाओगे पीएम मोदी भी झूमते हुए नजर आएंगे इस फेस्टिवल में। ठीक है, तो उसके बारे में बताया जा रहा है कि अभी तक का सबसे बेहतरीन सेलिब्रेशन ये किया गया है। गुवाहाटी के अंदर में जो सारू सजाई स्टेडियम है ना, यहाँ पर सभी लोग इकट्ठे थे। लगभग बोला जा रहा है कि अभी तक का सबसे बड़ा परफॉर्मेंस था ये बिहू परफॉर्मेंस में। लगभग कितने 11,298 या कह सकते हो अप्रॉक्स 11,300 जो परफॉर्मर्स थे, जिसमें वेमेन डांसर्स थीं, जिन्होंने यहाँ पर मेखेला चादर का इस्तेमाल किया हुआ था, यानी कि जो ये पीछे आप देख पा रहे हो महिला की जो ड्रेसिंग है, इसी ड्रेस को यहाँ पर ये बोला जाता है। ठीक है, फिर उसके साथ साथ यहाँ पर बहुत सारे और प्लेयर्स थे जो कि ड्रम बजा रहे थे, ढोल बजा रहे थे। तीन हज़ार के आसपास ड्रमर्स थे जो कि ड्रम को बजा रहे थे। तो इस धूमधाम से यहाँ पर फेस्टिवल का सेलिब्रेशन किया गया है, बिहू फेस्टिवल। बात क्लियर हो गई, लेकिन अभी आर्टिकल पूरा नहीं हुआ है। आर्टिकल में तो आपको पता है Newspaper में बस खाली छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन दी होती है, करना क्या होता है इसका बैकग्राउंड डेटा आपको खुद से कलेक्ट करके पढ़ना पड़ता है। जितना बैकग्राउंड डेटा मैंने आपको दिखाया है अभी के Newspaper Analysis में, वो सब आपको पीडीएफ में मिलता है, उसको आप टेलीग्राम से ज़रूर से डाउनलोड कर लेना। ठीक है, तो बात करते हैं बिहू की। तो बिहू भी यहाँ पर तीन प्रकार के होते हैं, साल में तीन बार बिहू आता है। ये जो बिहू है इस साल का पहला बिहू है जिसको रोंगाली बिहू के नाम से जानते हैं। ठीक है, बात क्लियर हो गई। अब रोंगाली बिहू क्या है ना, ये असम का एक सबसे मेन फेस्टिवल है जिसको रोंगाली बिहू के साथ साथ बोहाग बिहू के नाम से भी जाना जाता है। ये फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जाता है असम के नए साल की शुरुआत को तौर पर, यानी असम के नए साल की शुरुआत हो रही होती है, स्प्रिंग सीज़न आ रहा होता है, तो इसी चीज़ को सेलिब्रेट करने के लिए बोहाग बिहू जो फेस्टिवल है ये मनाया जाता है। इसको रोंगाली के नाम से भी जानते हैं। रोंगाली जो वर्ड है ना, ये रोंग से लिया गया है। रोंग का मतलब होता है हैप्पीनेस। ये जो फेस्टिवल है ये असम की जो सोसाइटी है उसका कल्चर वो है पूरी तरह से दर्शाता है। इस सेलिब्रेशन के दौरान जो मूगा सिल्क है या कॉटन के जो कोई ड्रेसिंग वगैरह है वो यहाँ पर वेमेन जो लेडीज़ है वो करती हैं, जैसा मैंने आपको दिखाया ऊपर, है ना। साथ ही साथ में एक प्यार जताने के लिए, रिस्पेक्ट जताने के लिए जो असम के अंदर में जो गमछा है, आसमीज़ गमछा, जिसको रिसेंटली एक जीआई टैग भी मिला है, तो वो जो आसमीज़ गमछा है वो भी आपस में एक्सचेंज किया जाता है और ये असम का अपने आप में ट्रेडिशन भी है। उस गमछा को यहाँ पर बिहुन सॉरी बिहुवान के नाम से भी हम लोग जानते हैं। ठीक है, तो ये बात क्लियर हुई कि क्या क्या होता है। अब बिहू के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं। बिहू बेसिकली एक सेकुलर फेस्टिवल है। Secular festival in the sense, यहाँ पे असम के हर एक हिस्से में इस फेस्टिवल का सेलिब्रेशन चल रहा होता है। ठीक है, हर एक प्रकार की कास्ट, रिलीजियस बैकग्राउंड, सभी लोग यहाँ पर इसको सेलिब्रेट कर रहे होते हैं। जो पहला बिहू है ना, इसको यहाँ पे रोंगाली बिहू के नाम से जानते हैं और बोहाग बिहू के नाम से भी जानते हैं। जो पहला बिहू होता है, यानी साल का जो पहला बिहू है, कब आता है? अप्रैल के महीने में यहाँ पर इसको सेलिब्रेट किया जाता है। जो दूसरा बिहू होता है इसको यहाँ पर काती बिहू या कोंगाली बिहू के नाम से भी जानते हैं। ये अक्टूबर के महीने में सेलिब्रेट किया जाता है। फिर थर्ड यहाँ पर जनवरी, ठीक है, जनवरी के मंथ में यहाँ पर सेलिब्रेट होता है, जिसको माघ बिहू के नाम से जानते हैं। बात क्लियर हो गई। तो इस प्रकार से यहाँ पर बिहू के लेकर कुछ की फैक्ट्स बताए गए हैं। आगे आते हैं नाउ अगले पेज पर दोनों आर्टिकल बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। सबसे पहला आर्टिकल हम यहाँ पर यह डिस्कस करेंगे, NISAR satellite to map Himalayas seismic zones. Seismic zones वो जोन होते हैं जहाँ पर भूकंप आने की जो संभावना है बार बार बनी होती है, यानी भूकंप आने के खतरे बने होते हैं। इंडिया में भी कई सारे सेस्मिक जोन्स हैं। तो हिमालय का जो सेस्मिक जोन है उसको मैपिंग करने के लिए, उसको अच्छे से मॉनिटर करने के लिए एक सैटेलाइट तैयार की गई है, निसार सैटेलाइट। और ये निसार सैटेलाइट अकेले भारत ने तैयार नहीं की है, यूएस और इंडिया दोनों ने मिलकर इसके ऊपर काम किया है और जनवरी 2024 में इसको, यानी अगले साल निसार सैटेलाइट को लॉन्च किया जाएगा। ये बहुत बड़ा विषय बन चुका है चर्चा का, तो आपको निसार सैटेलाइट के बारे में बहुत सारी चीज़ें जो कि पता होनी चाहिए। इसका हम कैसे यूज़ करेंगे, किसने बनाया है, इंडिया और यूएस का कंट्रीब्यूशन क्या है, वो सब कुछ हम यहाँ पर कवर करने वाले हैं। लेकिन पहले आर्टिकल को देखते हैं। बोला ये जा रहा है कि जो हम लोग निसार सैटेलाइट को जल्दी लॉन्च करेंगे, इसको इसरो इंडिया की स्पेस एजेंसी और नासा यूएस की स्पेस एजेंसी, इन दोनों ने मिलकर बनाया है। निसार सैटेलाइट क्या करने वाला है, हिमालयन रीजन में जो खासकर सबसे ज़्यादा जहाँ पे भूकंप आते हैं उस एरिया का जो डेटा है वो कलेक्ट करने वाला है। ठीक है, जहाँ जो सेस्मिक जोन्स हैं।
साथ ही साथ में इस डेटा के अंदर में और भी बहुत सारा डेटा होगा और डेटा निकालने के बाद में हम वार्निंग वगैरह देंगे, ठीक है। और कहाँ कहाँ पर लैंड सब्सिडेंस देखने को मिल सकता है, यानी कि जैसा आपने जोशीमठ में देखा था ना पिछले कुछ समय पर जो धरती है वो धंसती हुई नज़र आती आ रही थी नीचे, ऐसा हिमालयज़ वाले रीजन में भी कई सारी जगह पर देखने को मिलता है। तो वैसा डेटा भी यहाँ पर कलेक्ट करने के लिए जो ये निसार सैटेलाइट है वो बहुत ज़्यादा कारगर साबित होने वाला है। निसार सैटेलाइट के अंदर में जो खर्चा लग रहा है लगभग 900 मिलियन डॉलर्स का लग रहा है। इसरो ने भी काफ़ी बड़ा कंट्रीब्यूट किया है। अगर ये 900 मिलियन डॉलर का खर्चा आया है तो इसरो ने वन टेंथ, ठीक है, वन टेंथ तक का जो कंट्रीब्यूशन है इसमें वो इसरो का देखने को मिलेगा, ठीक है। अब इस वाली सैटेलाइट के अंदर में रडार का यूज़ किया गया है, रडार जो कि सारा डेटा कलेक्ट करने का काम करेगा। अब रडार में एक एल बैंड रडार है और एक एस बैंड रडार है। तो एक रडार तो यहाँ पर यूएस दे रहा है और एक रडार यहाँ पर इंडिया दे रहा है। ये दोनों मिलकर इस प्रकार से इस निसार सैटेलाइट को डेवलप कर रहे हैं, ठीक है। अब क्या क्या दिए जा रहे हैं दोनों कंट्रीज़ के साइड से वो यहाँ पर समझाया गया है, उसको हम अपने नोट्स की फॉर्म में डिस्कस करेंगे, जो कि आपके पास में होने भी चाहिए, एक प्रॉपर इसकी जो नोट्स वगैरह वो तैयार होने चाहिए, क्योंकि एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल है ये, ठीक है। चलो डिस्कस करते हैं निसार मिशन। तो निसार मिशन कह सकते हो पहला रडार मिशन होने वाला है जो कि पूरी पृथ्वी की मैपिंग करेगा, पूरे पृथ्वी की मैपिंग करके डेटा कलेक्ट करने का काम करेगा। इसमें दो रडार यूज़ किए जाएंगे, एल बैंड रडार और एस बैंड रडार, ताकि हम अपने जो पूरे प्लानट का, पूरे पृथ्वी का जो सरफेस है उसके अंदर जो जो बदलाव हो रहे हैं उसको मॉनिटर कर सकें। अब ये जो निसार मिशन है इसको कौन कौन मिलकर बना रहा है मैं आपको बता चुका हूँ, यूएस और इंडिया की स्पेस एजेंसी, इंडिया का इसरो, यूएस का नासा, इन दोनों ने मिलकर पार्टनरशिप बहुत पहले ही कर ली थी। 2014 में एक अग्रीमेंट साइन कर लिया था कि हम स्पेस सेक्टर में साथ में मिलकर काम करेंगे और उसी के बेसिस पर निसार सैटेलाइट को तैयार किया गया। और बोला जा रहा है कि एक एक्सपेक्टेशन है कि जनवरी 2024 में सैटेलाइट को लॉन्च किया जाएगा, इंडिया से लॉन्च किया जाएगा सतीश धवन स्पेस सेंटर से। कहाँ पे लॉन्च करेंगे? नियर पोलर ऑर्बिट पर, यानी पृथ्वी के जो लो अर्थ ऑर्बिट आपको देखने को मिलेगा, लगभग कह सकते हो 700-800 किलोमीटर दूर पृथ्वी से ऊपर, है ना, पृथ्वी से ऊपर जो हमारा पोलर ऑर्बिट है उसमें यहाँ पे हम लोग लॉन्च करने वाले हैं। ये जो सैटेलाइट है ये तीन साल तक ऑपरेट करेगी, ये भी यहाँ पे बताया जा रहा है। और हमारा जो पूरा ग्लोब है यानी पूरा प्लानिट है, पूरी पृथ्वी बारह दिन के अंदर अंदर पूरी पृथ्वी की मैपिंग कर सकता है ये निसार सैटेलाइट, ये इसकी कैपेसिटी है। फीचर्स क्या हैं? तो 2800 किलोग्राम का ये पूरा सैटेलाइट है, काफ़ी हैवी सैटेलाइट होने वाला है क्योंकि इसके अंदर में एल बैंड और एस बैंड दो रडार का यूज़ किया जा रहा है, ठीक है। अब इसमें से जो एल बैंड रडार है वो तो नासा दे रहा है और एस बैंड रडार जो है वो इंडिया दे रहा है, ठीक है। और और क्या क्या इंडिया दे रहा है चलो इसको समझते हैं। एक मैं आपको पिक्चर दिखाता हूँ पहले, वो बहुत रेलिवेंट है। यहाँ पर आप लोग इस पिक्चर को देख सकते हो। तो इस निसार सैटेलाइट में नासा की साइड से L band S A R electronic instrument structure reflector boom assembly, ये जो रडार है ये दिया जा रहा है। उसके बाद में high data rate telecom, G P S system और high capacity solid state recorder.
और इसरो की साइड से यानी इंडिया की साइड से स्पेसक्राफ्ट और जीएसएलवी जिस रॉकेट से लॉन्च किया जाएगा, सबसे बड़ी चीज़ वही इंडिया का है, हमारा जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल, इसी के माध्यम से सैटेलाइट को लॉन्च करेंगे। फिर उसके बाद में एस बैंड जो रडार है वो दिया जा रहा है, L band radar NASA, S band radar India दे रहा है, तो दे रहा या बनाया गया, आप ऐसा कह सकते हो। ये कंट्रीब्यूशन यहाँ पर दोनों कंट्रीज़ की साइड से हुआ है। सवाल यह है कि ये जो रडार है करेगा क्या, तो एस बैंड रडार का मेन काम होगा कि ये हमारी पृथ्वी के ऊपर कैसा मौसम है, वेदर को भी पूरी तरह से ऑब्जर्व कर सकेगा और भी कई सारा डेटा कलेक्ट कर सकेगा। इवन यहाँ पर बोला जा रहा है कि इसमें निसार में जो एस ए आर है ना बाद का, यानी कि जो यहाँ पर यूएस एक रडार देने का काम कर रहा है, इसमें बहुत ज़्यादा हाई रिजोल्यूशन की इमेजेस मिलेंगी, हाई क्वालिटी की इमेजेस देगा पृथ्वी की। उसके बाद में चाहे दिन हो चाहे रात हो, चाहे कैसा ही मौसम हो, उस मौसम के अंदर में जो वेदर कंडीशंस है वो सारी की सारी वेदर कंडीशंस को रिपोर्ट देने का काम करने वाला है। नासा ने यहाँ पर बोला है कि जो एल बैंड रडार है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, तीन साल के लिए ऑपरेट करेगा, जबकि इसरो यहाँ पर एस बैंड रडार का यूज़ करने वाला है पाँच साल तक, ऐसा यहाँ पर मेंशन किया जा रहा है। अब पिक्चर में आपको दिखाई चुका हूँ कि कौन-कौन क्या-क्या इसमें कंट्रीब्यूट कर रहा है। अब सवाल यह है कि अगर हम लोग इस सैटेलाइट को लॉन्च कर दें तो अभी भी समझ में नहीं आया कि इसके मेन फ़ायदे क्या होंगे। तो एक फ़ायदा नहीं है, बहुत सारे फ़ायदे हैं। पहला फ़ायदा होगा अर्थ साइंस का। निसार क्या करेगा, पूरा का पूरा अर्थ सरफेस के अंदर में जो चेंजेस हो रहे हैं उसका डेटा कलेक्ट करने की कोशिश करेगा। या इन अर्थ पर नेचुरल हैजार्ड्स जो हैं, है ना, यानी कि फ्लड हो गया, अर्थक्वेक हो गया, है ना, या फिर पृथ्वी के ऊपर में जो एनवायरनमेंट के अंदर काफ़ी सारे डिस्टर्बेंसेस हो रहे हैं, उन सब चीज़ों को मॉनिटर करेगा। क्लाइमेट चेंज हो गया है, यानी कि टेम्परेचर लगातार बढ़ रहा है, उसको भी अंडरस्टैंड करने में हेल्प करने वाला है निसार मिशन। दूसरा यहाँ पर जो फ़ायदा होगा इसका वो है डिज़ास्टर मैनेजमेंट। ये मिशन हमें बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देगा, हमारी मदद करेगा कि हम कैसे कोई नेचुरल डिज़ास्टर को मैनेज कर सकते हैं। जैसे कोई भूकंप आ रहा है, सुनामी आ रही है, या कोई ज्वालामुखी फटने वाला है, तो उसको लेकर बहुत तेज़ी से रिस्पॉन्स करेगा और कहीं ना कहीं लोगों को रिस्क से बचाने की कोशिश करेगा। फिर उसके बाद में थर्ड लेवल पर एग्रीकल्चर के लिए भी इसको यूज़ किया जाएगा। निसार डेटा यहाँ पर यूज़ यूज़ किया जाएगा एग्रीकल्चर मैनेजमेंट को इम्प्रूव करने के लिए। एग्रीकल्चर को लेकर कई सारी इन्फॉर्मेशन वो हमें भेजेगा, जिससे हम एग्रीकल्चर को और ज़्यादा यहाँ पर इम्प्रूव कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद में यानी कि मिट्टी में मॉइस्चर कैसा है, है ना, क्रॉप ग्रोथ कैसी है, तो उसको लेकर जो इन्फॉर्मेशन है वो हम यहाँ पर यूज़ कर सकेंगे। फिर उसके बाद एक और फ़ायदा होगा इंफ्रास्ट्रक्चर मॉनिटरिंग। ये जो मिशन है ये इस एक चीज़ में और हेल्प करेगा, जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको यहाँ पर अच्छे से मॉनिटर करना। जैसे समुद्र पे कहीं पर तेल फैल गया है ना, कोई शिप टूट गया या शिप डूब गया, कहीं पर ऑयल स्पिल हो गया है, या शहरीकरण किस तेज़ी से बढ़ रहा है, या पेड़ों की कटाई कहाँ कहाँ पर कितनी तेज़ी से चल रही है, तो इस प्रकार की चीज़ों को भी मॉनिटर करके हम लोग को ये प्रोवाइड करवाने वाला है। फिर ओवरऑल लास्ट में यहाँ पर एक और सोल्यूशन आता है, एक और इसका फ़ायदा है, वो है क्लाइमेट चेंज।
एट द लास्ट यहाँ पे पृथ्वी के ऊपर में क्लाइमेट चेंज का क्या इंपैक्ट हो रहा है, यानी कि जैसे जैसे टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है, गर्मी बढ़ रही है, उसका असर क्या हो रहा है, ग्लेशियर्स जो हमारे हैं वो कैसे पिघल रहे हैं, कितनी तेज़ी से पिघल रहे हैं, समुद्र का लेवल किस लेवल पर बढ़ रहा है, कार्बन स्टोरेज में किस प्रकार से चेंजेस हो रहे हैं, कार्बन कितना ज़्यादा रिलीज़ किया जा रहा है, तो ये सारा डेटा यहाँ पर जो निसार मिशन है वो हमें प्रोवाइड करवाने वाला है। ठीक है, बात क्लियर हो गई। चलो आगे आते हैं उसके बाद में अगले आर्टिकल पर। नेक्स्ट आर्टिकल ये आता है। आज से दो तीन दिन पहले मैंने थंबनेल वाले आर्टिकल में मेंशन भी किया था, आपको बताया था कि हो सकता है कि भारत जो मिल्क है ना उसको मंगाए अलग अलग कंट्री से मिल्क का इंपोर्ट कर सकता है। क्यों? क्योंकि इंडिया में मिल्क का शॉर्टेज नज़र आया है, ऐसा हमने थोड़े दिनों पहले एक थंबनेल वाले आर्टिकल के थ्रू डिस्कस किया था। तो आप समझ रहे होंगे कि थंबनेल वाले आर्टिकल या बाकी सब पूरा डिस्कशन हमारा जो होता है वो बहुत रेलिवेंट होता है, to the point exam perspective से कह सकते हो कि पूरा का पूरा यहाँ पर उसको बनाया जाता है। ठीक है, तो हुआ क्या है, बोला ये जा रहा था कि दूध का शॉर्टेज हो रहा है इंडिया के अंदर में, तो हम लोग यहाँ पे मंगा सकते हैं अलग अलग कंट्रीज़ से, जबकि इंडिया यहाँ पर पूरे दुनिया में मिल्क प्रोडक्शन के मामले में नंबर वन कंट्री है। दुनिया में जितना भी दूध का उत्पादन होता है उसका 23% केवल और केवल इंडिया ही करता है। तो अभी यहाँ पर जो हमारे एनिमल और हस्बेंड्री मिनिस्टर हैं उनका कहना यह है, यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे रूपाला साहब, इनका कहना यह है कि हमारे कोई भी प्लानिंग नहीं है कि हम दूध से बने प्रोडक्ट्स को इंपोर्ट करें, क्योंकि उसका कोई शॉर्टेज हमारे देश में है ही नहीं। और ये सही भी बात है। देखो, अगर आप एक बात ये बोलो कि दूध का शॉर्टेज है तो ऐसा नहीं है, गांव में अभी भी भरपूर मात्रा में दूध है। प्रॉब्लम पता है क्या है, उसका मैनेजमेंट प्रॉपर नहीं है। तो प्रॉपर मैनेजमेंट होना थोड़ा सा ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और वही बात यहाँ पर इन्होंने मेंशन की है कि देखो शॉर्टेज मिल्क का है ही नहीं हमारे देश में, क्योंकि गवर्नमेंट उसको रेगुलरली मॉनिटर कर रही है। जो प्रॉब्लम है वो है उसका मैनेजमेंट। अगर प्रॉपर मैनेजमेंट हो और उस दूध का प्रॉपर यूटिलाइजेशन किया जाए तो सभी लोगों तक पहुंच जाएगा। ठीक है, तो उसके ऊपर एक मेन फोकस हम लोग करने वाले हैं, कोई इंपोर्ट वगैरह अभी नहीं होगा, ऐसा यहाँ पर सरकार ने क्लियर कर दिया है। ठीक है, अब इस आर्टिकल के बेसिस पर आपको थोड़ी बहुत बातें और पता होनी चाहिए। इंडिया का डेयरी सेक्टर कहाँ पर है, ठीक है, और किस इंसान का हाथ था इंडिया के डेयरी सेक्टर को ग्रो करने में, ऐसे क्वेश्चंस बनते रहते हैं। तो आपको मैं बताता हूँ कैसा क्वेश्चन UPSC ने पूछा था, प्लस आपको क्या क्या पता होना चाहिए। जब बात करते हैं डेयरी सेक्टर की तो मैं आपको बता ही चुका हूँ, इंडिया जो है दुनिया का सबसे बड़ा दूध का उत्पादन वाला देश आपको देखने को मिलेगा, मिल्क प्रोड्यूसिंग कंट्री देखने को मिलेगा। दुनिया में जितना ही प्रोडक्शन हो रहा है उसका 23% केवल इंडिया की साइड से हो रहा है। आप देखोगे इंडिया ने एक बहुत बड़ी ग्रोथ को अचीव किया है। 1951 का वो समय था जब भारत में केवल 17 मिलियन टन के आसपास दूध का उत्पादन हुआ था, और 2019 वाला साल वो साल था जब इंडिया में 187.7 मिलियन टन्स का दूध का प्रोडक्शन हुआ था। आप इमेजिन करो 17 मिलियन टन से 187 मिलियन टन, और 2022 के अंदर में ये 223 मिलियन टन पहुंच गया।
तो आप इमेजिन करो 220 मिलियन टन से भी ज़्यादा का प्रोडक्शन हो रहा है, जो कि एक समय पर केवल और केवल 17 मिलियन टन के आसपास का था। ठीक है, तो डेयरी सेक्टर डेफिनेटली ग्रो किया है। अब डेयरी सेक्टर का इंपॉर्टेंस भी अपने आप में बहुत ज़्यादा है, क्योंकि गांव की जो इकोनॉमी है ना वो मेनली यहाँ पर इसके ऊपर डिपेंडेंट आपको देखने को मिलेगी। बहुत सारे जो फार्मर्स हैं उनका यहाँ पे एक कह सकते हो जो रोज़गार है वो चल रहा है पूरी तरह से। बहुत सारे लोगों को जॉब्स देने का काम किया है इस सेक्टर ने, है ना। एग्रीकल्चर में बहुत सारे फ़ायदे यहाँ पर इसको मिले हैं। लेकिन वही है प्रॉब्लम है, हमारा जो मैनेजमेंट है डेयरी सेक्टर को लेकर वो प्रॉपर नहीं है, उसमें काफ़ी सारे चैलेंजेस हैं, प्रॉब्लम्स हैं। वो प्रॉब्लम्स क्या हैं? Number one problem, lack of proper packaging and labelling system. जो दूध और दूध से बने बाकी सारे प्रोडक्ट्स हैं उनकी प्रॉपर पैकेजिंग नहीं हो पा रही है कंट्री के अंदर में, और प्रॉपर लेबलिंग उनके ऊपर नहीं की नहीं कर पाते हैं। दूसरा जो यहाँ पर प्रॉब्लम है, मार्केटिंग नहीं हो पा रही है, ठीक है। और कोई ब्रांड को बना पाना, यानी कि दूध की कोई ब्रांड बना पाना थोड़ा सा कठिन हो जाता है, एक बहुत बड़ा चैलेंज यहाँ पर देखने को मिलता है, ठीक है। उसके बाद में इंडिया में एक और बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, वो है कोल्ड चेन ट्रांसपोर्टेशन। क्योंकि अगर दूध को इधर से उधर ट्रांसपोर्ट कर रहे हो, एक पर्टिकुलर एरिया से गाँव से शहर में लेकर आया जा रहा है और फिर उसके बाद में धीरे धीरे करके सभी घर में पहुँचेगा वो, तो उसके लिए कोल्ड चेन ट्रांसपोर्टेशन होना इंपॉर्टेंट है, यानी कि उसको ठंडा रखना ज़रूरी है। ठंडा नहीं रखेंगे तो दूध बेकार हो जाएगा, या उबालेंगे तो वो फट जाएगा, ठीक है। इस प्रकार की यहाँ पर जो चीज़ें हैं वो नज़र आती हैं। तो ये करना काम बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तब जाके हम इफेक्टिवली डेयरी सेक्टर को मैनेज कर पाएंगे। अब डेयरी सेक्टर को भारत में ग्रो करने के पीछे का रीज़न है, एक व्यक्ति हैं जिनका नाम है डॉक्टर वर्गीस कुरियन, ठीक है। इनको यहाँ पर बोला जाता है ये वाइट रिवोल्यूशन के फादर हैं। जैसे इंडिया में ग्रीन रिवोल्यूशन आया था ना, गेहूं चावल को पूरी तरह से देश में ग्रो किया था, एक हरित क्रांति जिसको हम लोग बोलते हैं, क्रांति आ गई थी एग्रीकल्चर सेक्टर में। वैसे ही मिल्क सेक्टर में जो क्रांति लाई गई थी ना, वाइट रिवोल्यूशन जिसको हम लोग बोलते हैं, उसके जो जनक हैं वो हैं डॉक्टर वर्गीस कुरियन। और इंडिया में ऑपरेशन फ्लड भी चलाया गया था। ऑपरेशन फ्लड यहाँ पर दुनिया का सबसे बड़ा एग्रीकल्चरल प्रोग्राम बोला जाता है, और वो भी यहाँ पर डॉक्टर वर्गीस कुरियन ने ही चलाया था। इन्होंने कई सारी संस्थाएं बनाई जो कि अलग अलग फार्मर्स वर्कर्स के थ्रू चलाई जाती हैं, है ना, ताकि यहाँ पर दूध को थोड़ा ज़्यादा इंपॉर्टेंस मिल सके, उसको हम ज़्यादा ग्रो कर सकें। इवन अमूल ब्रांड का नाम सुना होगा, अमूल ब्रांड की जो इतनी बड़ी सफलता है उसको यहाँ पर जो एस्टेब्लिश किया था उसके पीछे का रोल भी एक इंपॉर्टेंट व्यक्ति थे, वो थे डॉक्टर वर्गीस कुरियन। तो इनके एफर्ट्स की वजह से ही भारत आज के समय में एक मिल्क प्रोड्यूसर बन पाया, एक सबसे बड़ा प्रोड्यूसर बन पाया। इवन 1998 में इसकी शुरुआत की गई थी, तो सबसे बड़ा प्रोड्यूसर 1998 में इंडिया बन पाया था, तो केवल और केवल यहाँ पर डॉक्टर वर्गीस कुरियन की वजह से, ठीक है। यूएस को हमने पछाड़ दिया था 1998 के अंदर में। और इन्हीं चीज़ों की वजह से, इसी कंट्रीब्यूशन की वजह से डॉक्टर वर्गीस वर्गीस कुरियन को कई सारे अवार्ड्स दिए गए हैं, चाहे वो रेमन मैग्सेसे अवार्ड हो या कृषि रत्न अवार्ड हो, वर्ल्ड फूड प्राइज़ हो, इवन यहाँ पर पद्मश्री, पद्म भूषण, पद्म विभूषण, सभी अवार्ड्स यहाँ पर इनको सम्मानित किया गया है, ठीक है। क्वेश्चन ये है कि सर क्या ये चीज़ें पूछ ली जाती हैं एग्जाम में? देखो बिल्कुल पूछ ली जाती हैं। UPSC ने साल 2008 में एक प्रश्न पूछा था। प्रश्न ये था, नॉर्मन सॉरी नॉर्मन अर्नेस्ट बारलॉग, जिनको यहाँ पे फादर ऑफ ग्रीन रिवॉल्यूशन की तरह हम लोग जानते हैं, ये कौन से देश से बिलोंग करते हैं, ऐसा सवाल पूछ लिया था 2008 में।
ठीक है, ग्रीन रिवोल्यूशन के फादर कौन से कंट्री से बिलोंग करते हैं? तो यहाँ पर यूएस, मैक्सिको, ऑस्ट्रेलिया या न्यूजीलैंड। तो उसका सही उत्तर क्या है? ऑप्शन नंबर ए, यूएसए। ठीक है, क्योंकि एक वो एक अमेरिकन एग्रोनॉमिस्ट थे जिनको नोबेल पीस प्राइज़ भी दिया गया था। तो ऐसे क्वेश्चन वाइट रिवोल्यूशन को लेकर ही बन सकता है, हम ऐसा इमेजिन करके एक्सपेक्टेशन लेकर चल सकते हैं। वाइट रिवोल्यूशन को लेकर जब क्वेश्चन बनेगा तो आपसे पूछा जा सकता है वर्गीस कुरियन के बारे में। अब वर्गीस कुरियन का जो जन्म है वो कोझिकोडे में हुआ था, केरला के, इंडिया में ही यहाँ पर वो जन्मे थे। ठीक है, क्लियर हो गया। चलो आते हैं अगले आर्टिकल पर। नाउ दोस्तों आते हैं Editorial Discussion पे। अब एडिटोरियल में हमारे पास में वैसे तीन आज काम के आर्टिकल होते हैं, लेकिन एक ही काम का है। ठीक है, मतलब दो ही काम के हैं, एक वैसे हम लोग पढ़ चुके हैं। ये वाला जो आर्टिकल है ये फेक न्यूज़ को लेकर है। फेक न्यूज़ को लेकर सरकार ने अभी आईटी रूल्स के अंदर में कुछ चेंजेस करे हैं। तो कहोगे आर्टिकल तो इंपॉर्टेंट है तो क्यों नहीं डिस्कस कर रहे हो? ऑलरेडी मैं परसों डिस्कस कर चुका हूँ और वो एक एडिटोरियल ही था। तो बार बार उसी टॉपिक पर ऐसे आर्टिकल्स पढ़ना आपके लिए बिल्कुल भी सही नहीं है। ऐसे टॉपिक्स पर बार बार टाइम वेस्ट करना सही नहीं है। और कल आपने इसके ऊपर आंसर राइटिंग भी की थी, याद हो रहा होगा, फेक न्यूज़ के ऊपर आंसर राइटिंग की थी ना, कल कई सारे लोगों ने आंसर्स भी लिखे थे, कल मैंने आपको क्वेश्चन भी दिया था, तो वो इसी आर्टिकल के ऊपर बेसिस था। और ये सारे नोट्स भी मैं आपको प्रोवाइड करवा चुका हूँ आईटी रूल्स अमेंडमेंट 2023 की क्या क्या अमेंडमेंट करे गए, क्या क्या चैलेंजेस हैं और क्या क्या यहाँ पर इसके फ़ायदे देखने को मिलेंगे, है ना, क्या क्या चुनौतियाँ देखने को मिलेंगी, क्या क्या हमें चेंज करना चाहिए, तो वो ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। दोबारा टाइम वेस्ट करने की आवश्यकता यहाँ पर बिल्कुल नहीं है। इससे अच्छा कुछ काम का पढ़ो कि वो आपको हेल्प कर सके एग्जाम में। तो काम का हमारे पास में एक एडिटोरियल और है, वो है The Hindu का एक प्रीमियम आर्टिकल, ये वाला, safeguards and procedures on India's preventive detention law, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आर्टिकल और टू द पॉइंट एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से रेलिवेंट। तो इंडिया में जो प्रिवेंशन डिटेंशन है, प्रिवेंशन डिटेंशन में क्या क्या प्रॉब्लम्स नज़र आती हैं और उसका क्या सोल्यूशन हो सकता है, वो यहाँ पे राइटर ने समझाया है डिटेल से। ठीक है, यहाँ पर आप देख पाओगे हुआ क्या है कि रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर प्रिवेंशन डिटेंशन लॉज को लेकर काफ़ी सारी बातें बोली हैं, बोल दिया कि ये कॉलोनियल लेगेसी है, यानी अंग्रेज़ों के समय का ये कानून है और अभी तक हम इसको यूज़ कर रहे हैं और ये सही बात नहीं है, इसमें कुछ दिक्कतें हैं, इसका मिसयूज़ हो रहा है, हमें ये कदम उठाने पड़ेंगे तब हम लोग यहाँ पर प्रिवेंशन डिटेंशन जैसे कानून को सही तरीके से लेकर चल सकेंगे। चलो फिर देरी किस बात की, डिस्कस करते हैं इसको। नाउ दोस्तों यहाँ पे मैं डिस्कस करूँगा सारे के सारे इस एडिटोरियल के जो रेलिवेंट पॉइंट्स हैं वो आपको स्क्रीन पर नीचे दिखाई पड़ेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं एक बात बता दूं कि आज का जो मेंस का क्वेश्चन होने वाला है ना, वो इसी आर्टिकल के ऊपर बेस्ड होने वाला है। तो बहुत अच्छे से आपको ये पूरा आर्टिकल सुनना है, उसके बाद में आज का मेंस का क्वेश्चन भी अटैम्प्ट करना है। चलो कॉन्टेक्स्ट क्या है, तो कॉन्टेक्स्ट यह है कि हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया, हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने ऑब्जर्व किया है कि जो ये प्रिवेंशन डिटेंशन वाला कानून है, ये कौन सा कानून है अभी आपको बताऊंगा। ये कहीं ना कहीं अंग्रेज़ों के समय का है और ज़बरदस्ती का कानून है, ज़बरदस्ती की पावर यहाँ पे सरकार के पास में दी जा रही है। और अगर यहाँ पर इसका बार बार यूज़ हो रहा है तो कहीं ना कहीं लोगों के पास में जो फंडामेंटल राइट है आर्टिकल 21, यानी पर्सनल लिबर्टी कि लोगों के पास में जीने का अधिकार है, उसके ऊपर कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा खतरा ये पैदा होता हुआ नज़र आ रहा है, ऐसा यहाँ पर बोल सकते हो। लोगों को यहाँ पर जो थोड़ी छूट मिलती है अलग अलग हमारे फंडामेंटल राइट्स के माध्यम से, वो सब कहीं ना कहीं यहाँ पर वॉयलेट होते हुए नज़र आ रहे हैं इस प्रिवेंशन डिटेंशन वाले कानून को बार बार इस्तेमाल करने से, वो यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने बोला। सुप्रीम कोर्ट ने इन चीज़ों को ऑब्जर्व करते हुए ये भी बोला कि देखो ऐसे कई सारी इंस्टांसेस, ऐसे कई सारे बार हम लोग ऑलरेडी देख चुके हैं जब जब इस लॉ का गलत यूज़ हुआ है, इस लॉ का यहाँ पर दुरुपयोग किया गया है। कई सारे इंस्टांसेस देश भर में हो चुके हैं। तो इसी कॉन्टेक्स्ट में डिस्कस करेंगे प्रिवेंटिव डिटेंशन क्या है। राइटर ने बोला कि प्रिवेंटिव डिटेंशन समझाएंगे, उससे रिलेटेड क्या क्या प्रॉब्लम्स है वो समझाएंगे, प्लस उसका सजेशन क्या हो सकता है, कैसे हम उस प्रॉब्लम से लड़ सकते हैं, वो यहाँ पर ये कवर करने वाले हैं। तो पहले राइटर ने प्रिवेंशन प्रिवेंटिव डिटेंशन की डेफिनेशन समझाई कि प्रिवेंटिव डिटेंशन होता है क्या, क्योंकि आपको जब तक टर्म नहीं पता होगा तब तक ये पूरा आर्टिकल क्लियर ही नहीं होगा। तो प्रिवेंटिव डिटेंशन मतलब होता है एक पर्सन को अरेस्ट कर लेना या कस्टडी में ले लेना, ताकि यहाँ पर किसी क्राइम को होने से रोका जा सके। मतलब क्या है? मतलब यह है कि वो व्यक्ति क्राइम करने वाला था, करने से पहले उसको अरेस्ट कर लिया गया। हाँ, ऐसा ही सिस्टम समझ सकते हो। यानी कि एक व्यक्ति है, उसके ऊपर शक है कि भाई ये कोई कोई अपराध करने वाला है, उससे पहले यहाँ पर उसको कस्टडी में ले लेना, उससे पहले यहाँ पर उसको अरेस्ट कर लेना, इसी को प्रिवेंटिव डिटेंशन बोलते हैं। ठीक है, बात क्लियर हो गई। यानी किसी के ऊपर शक होना, उससे पहले यहाँ पर उसको कस्टडी में ले लेना। अब प्रिवेंटिव डिटेंशन को लेकर क्या क्या प्रोविजंस हैं, तो प्रोविजंस की जब बात करते हैं तो हमारा जो कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर है सीआरपीसी, सीआरपीसी के अंदर में जो सेक्शन 151 है ना, वो यहाँ पर पुलिस ऑफिसर्स को ये पावर भी देता है कि वो पुलिस ऑफिसर्स किसी भी व्यक्ति को अरेस्ट कर सकते हैं बिना किसी मजिस्ट्रेट के ऑर्डर के या बिना किसी वारंट के। वो आराम से, उनके पास में पावर है, खुल्लम पावर है, वो किसी व्यक्ति को अरेस्ट कर सकते हैं अगर वो व्यक्ति कहीं ना कहीं एक क्राइम करने वाला हो, उसके ऊपर एक शक हो तो। तो यहाँ पर आप समझ रहे होंगे। तो पुलिस को यहाँ पर पावर दी गई है सीआरपीसी के सेक्शन 151 के थ्रू। बात क्लियर हो गई। अब सवाल यहाँ पर यह है कि मतलब ऐसे ही अरेस्ट कर लेंगे क्या? मतलब कोई तो कारण होगा, कोई तो यहाँ पर रीज़न दिया जाएगा। हाँ देखो, किस चीज़ के ऊपर हम अरेस्ट कर सकते हैं प्रिवेंटिव डिटेंशन वाले केसेस के अंदर। कोई व्यक्ति हमारे देश की सिक्योरिटी के लिए खतरा हो, पब्लिक ऑर्डर के लिए खतरा हो, फॉरेन अफेयर्स के लिए खतरा हो, कम्युनिटी सर्विस के लिए खतरा हो, तो उस बेसिस पर यहाँ पर उसको अरेस्ट किया जा सकता है। वो खतरा पैदा कर सकता है, पहले से एक शक हो रहा है तो यहाँ पर उसको कस्टडी में ले लिया जाए या फिर अरेस्ट कर लिया जाए। अब सवाल यहाँ पर यह है, क्या इसका कोई बचाव नहीं है? अगर किसी पर्सन को कस्टडी में ले लिया गया, उसको अरेस्ट कर लिया गया, तो उसके पास कोई छूट वगैरह नहीं मिलती है क्या? देखो अब उसको क्या रिलीफ मिलता है इसको समझते हैं। बोला जाता है कि देखो पहले इंस्टांस में जो एक पर्सन को कस्टडी में लिया गया है ना, वो केवल और केवल आप तीन महीने के लिए ले सकते हो, बस तीन महीने तक कस्टडी में उसको रख सकते हो। और जो ये पूरा पीरियड है डिटेंशन का, अगर यहाँ पर इसको आप बढ़ाना चाहो तो तीन महीने से भी थोड़ा एक्सटेंड कर सकते हो, आगे और बढ़ा सकते हो, लेकिन उसके लिए एडवाइजरी बोर्ड का अप्रूवल लेना ज़रूरी है।
और जिस व्यक्ति को यहाँ पर अरेस्ट किया गया है ना, उसके पास में हक है कि वो जान सके कि उसको किस बेसिस पर, किस ग्राउंड्स के बेसिस पर यहाँ पर डिटेंशन डिटेंट किया गया है या फिर कह सकते हो उसको कस्टडी में लिया गया है। और अगर वो व्यक्ति जान सकता है तो क्या सरकार भी जवाब देगी? देखो अब ऑब्वियस सी बात है, वो जो डिटेनी है उसके पास में हक है, वो पूछ सकता है कि आपने मुझे क्यों अरेस्ट किया, लेकिन सरकार उसको रिफ्यूज़ भी कर सकती है, मना भी कर सकती है, लेकिन कब? जब वो मैटर पब्लिक इंटरेस्ट में होगा, देश के हित में, लोगों के हित में अगर कोई मैटर है, कोई यहाँ पर इस प्रकार का कोई इशू था, तो उस समय पर यहाँ पर वो जो गवर्नमेंट है वो यहाँ पर मना भी कर सकती है कि हम आपको नहीं बताने वाले, ठीक है। उसके बाद में जो ये डिटेनी होते हैं जिनको कस्टडी में लिया जाता है ना, उनको एक अपॉर्चुनिटी भी दी जाती है, एक अवसर भी दिया जाता है कि आप अपने डिटेंशन को चैलेंज कर सकते हो कि हाँ जो लोग हैं उन्होंने आपको गलत तरीके से डिटेन कर लिया, गलत तरीके से कस्टडी में ले लिया, आप चैलेंज करना चाहो तो चैलेंज कर सकते हो। तो ये भी यहाँ पर अवसर उस व्यक्ति को मिलता है। बात क्लियर हो गई। तो प्रिवेंटिव डिटेंशन तो आपको समझ में आ गया ये कॉन्सेप्ट। अब देखो राइटर बोलते हैं कि काफ़ी सारे लोग ना इसके फेवर में हैं, एक डिबेट से छिड़ चुकी है, काफ़ी लोग फेवर में, काफ़ी लोग अगेंस्ट में, लेकिन फेवर में भी कई सारे लोग हैं। उनका कहना है बिल्कुल सही बात है, सही है फिर प्रिवेंटिव डिटेंशन। क्यों? पहला रीज़न वो लोग देते हैं, तो राइटर ने बोला कि पहला रीज़न है प्रोटेक्शन ऑफ नेशनल सिक्योरिटी, देश की सुरक्षा के लिए प्रिवेंटिव डिटेंशन बढ़िया है, ऐसा यहाँ पर कई लोग मानते हैं और ये ज़रूरी भी है। इससे क्या होगा कि जो भी यहाँ पर डिटेन इंडिविजुअल्स होंगे, अगर वो देश की पब्लिक सेफ्टी के लिए खतरा पैदा कर सकते हैं, नेशनल सिक्योरिटी के लिए खतरा पैदा कर सकते हैं, देश की शांति को भंग कर सकते हैं, तो कहीं ना कहीं अगर शक है तो ऑब्वियस सी बात है उनके खिलाफ कोई ना कोई इस प्रकार का कदम ज़रूर से उठाना चाहिए, ऐसा यहाँ पर कई सारे लोगों का कहना है। फिर उसके बाद में यहाँ पर दूसरा जो लोग यहाँ पे सपोर्ट कर रहे हैं वो ये कह के कर रहे हैं proactive measures to prevent crime. अपराध को रोकने के लिए यहाँ पर एक सबसे बढ़िया स्टेप यही है कि ये काम करना चाहिए। कहीं पर भी यहाँ पर एक व्यक्ति है जो पहले भी क्रिमिनल एक्टिविटीज़ कर चुका है, शक है कि ये आगे भी कर सकता है, है ना, कोई बवाल हो रहा हो, आप उसके हरकतें देख रही हो, तो फिर कहीं ना कहीं उसको अरेस्ट कर लिया जाए, तो इससे क्या होगा, अपराध को रोका जा सकता है। और तीसरे वे में यहाँ पर बोला गया कि एक और तरीके से इसको सपोर्ट किया जा रहा है, वो यह है कि जुडिशरी ने भी कई बार इसको सपोर्ट किया है। तो हमारे सुप्रीम कोर्ट ने कई सारी गाइडलाइंस भी जारी की हैं, बोला है कि देखो जो प्रिवेंशन प्रिवेंटिव डिटेंशन है ना, ये किया जा सकता है, लेकिन आप ज़बरदस्ती मत करना, जानबूझ के मत करना, या बेफालतू में मत करना, या बार बार मत करना, या छोटे छोटे ऑफेंसेस यानी छोटे छोटे अपराध मत करना, लेकिन यहाँ पे आप कर सकते हो। इवन यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट में केस गया था Mariappan versus the district collector and other cases. अब ये जो केस था ना, इसके अंदर में कोर्ट ने मेंशन किया कि जो देखो डिटेंशन का मेन पर्पज़ है, इसका जो मेन एम है वो यह है कि किसी व्यक्ति को यहाँ पर पनिशमेंट देना ताकि वो आगे क्राइम ना कर सके, क्राइम को रोकने के लिए। लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं कि किसी भी व्यक्ति को यहाँ पर पनिशमेंट दे देना और हमेशा ही इस वाले लॉ का यूज़ करना। तो मेन मकसद है कि आप इसका यूज़ कर सकते हो किसी को पनिशमेंट देने के लिए नहीं, लेकिन आप क्राइम को रोकने के लिए यूज़ कर रहे हो। बार बार हमेशा पनिशमेंट देने के लिए यूज़ मत करो, क्राइम को रोकने के लिए यूज़ करो तो ज़्यादा बेहतर है, ऐसा यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने मेंशन किया। तो ये थे यहाँ पर काफ़ी सारे लोग जो कि इस प्रिवेंटिव डिटेंशन के फेवर में थे। अब यहाँ पे इसके रिगार्डिंग कुछ इश्यूज़ भी हैं, कुछ प्रॉब्लम्स भी हैं। दिक्कतें क्या क्या हैं? पहला, यूज्ड फॉर ट्रैवल ट्रैवल रीजन, मतलब क्या है, यहाँ पे हमने कई सारे इंस्टांसेस पहले भी देखे हैं कि अलग अलग जो अथॉरिटीज़ हैं, अलग अलग जो ग्रुप्स हैं, उन्होंने बहुत छोटे छोटे मामलों के लिए भी इस वाले लॉ का यूज़ किया है। छोटे छोटे मामलों के लिए भी प्रिवेंटिव डिटेंशन का यूज़ किया है, और जो कि बिल्कुल भी सही नहीं है। एक व्यक्ति यहाँ पर छोटे मोटे अगर अपराध कर रहा है तो उसको यहाँ पर थोड़ा बहुत फ़ाइन दे के भी छोड़ा जा सकता है, लेकिन प्रिवेंटिव डिटेंशन का यूज़ करना कहीं से कहीं तक नहीं बनता है। दूसरा जो इशू है वो है लैक ऑफ प्रॉपर डेफिनेशन। कई सारे जो स्टेट के कानून हैं वहाँ पर कोई क्लैरिटी है ही नहीं, स्पष्टता ही नहीं है कि किस बेसिस पर, किस ग्राउंड के ऊपर में एक पर्सन को कस्टडी में लिया जा सकता है। तो ये भी एक अपने आप में प्रॉब्लम है। तो हर एक केसेस के अंदर भी कहीं ना कहीं ये प्रिवेंटिव डिटेंशन ले आते हैं। फिर तीसरा यहाँ पर जो चैलेंज है वो है कि भाई ये देखो, ये जो लॉ है ना, ये अपने आप में बहुत पुराना है, आज का नहीं है, ये कॉलोनियल लेगेसी का है, अंग्रेज़ों के समय का है, और अंग्रेज़ की अंग्रेज़ों का जो ये लॉ है हम लोग आगे लेकर चल रहे हैं। एक्सपर्ट्स का कहना है कि इस प्रकार के कानून जो है ना, आज के ज़माने में ज़रूरत नहीं है। ये अंग्रेज़ यूज़ क्या करते थे हमारे फ्रीडम फाइटर्स के अगेंस्ट में, ठीक है, तो इसका यूज़ करना सही नहीं होगा। फिर एक और इशू बताया जा रहा है, राइटर बोलते हैं कि देखो ये जो प्रिवेंटिव डिटेंशन है ना, ये फंडामेंटल राइट्स के अगेंस्ट में चला जाता है। कई सारे कानून हैं हमारे पास, सॉरी कई सारे हक हैं हमारे पास में, बारह से पैंतीस तक आर्टिकल में ये सारे फंडामेंटल राइट्स हैं। आर्टिकल नाइनटीन, आर्टिकल ट्वेंटी वन, आपको लिबर्टी देने का काम करना, राइट टू लाइफ का, ये सारे राइट्स आपके पास में मिल जाते हैं। लेकिन यहाँ पर क्या हो, अगर प्रिवेंटिव डिटेंशन का यूज़ हो रहा है बेफालतू में या अक्सर यूज़ किया जा रहा है, छोटे छोटे क्राइम के लिए भी यहाँ पर प्रिवेंटिव डिटेंशन का यूज़ किया जा रहा है, तो कहीं ना कहीं लोगों के जो फंडामेंटल राइट्स हैं वो वॉयलेट होते हुए नजर आ रहे हैं, ऐसा आप कह सकते हो। और सबसे बड़ी प्रॉब्लम कि कई बार इस लॉ का मिसयूज़ हो जाता है, दुरुपयोग किया जाता है, कई बार ऐसा देखने को मिलता है। हमने कई केसेस में देखा है जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं वो यहाँ पर इसका मिसयूज़ करती हैं ताकि अपोजिशन पॉलिटिकल पार्टी के मेंबर्स को पनिशमेंट दिया जा सके। और कोविड नाइन्टीन के समय पर ऐसा ही हुआ, कई सारी राज्य सरकारों ने नेशनल सिक्योरिटी एक्ट को यहाँ पर इन्वोक कर दिया, कई सारे अपोजिशन लीडर के अगेंस्ट में, जर्नलिस्ट के अगेंस्ट में, तो ऐसा किया जा रहा है। तो इसका जो दुरुपयोग है वो भी काफ़ी ज़्यादा होता है। सेफ गार्ड्स क्या है वो मैंने आपको यहाँ पर इसके बारे में ऑलरेडी बता दिया है कि कैसे यहाँ पर लोगों को थोड़ी बहुत छूट मिल जाती है। बाकी वे फॉरवर्ड के बारे में डिस्कस करते हैं कि आखिरकार इसका सोल्यूशन क्या हो सकता है। राइटर बोलते हैं पहला, कानून में एक यूनिफॉर्मिटी की आवश्यकता है, क्योंकि अलग अलग राज्य हैं और अलग अलग राज्यों के अलग अलग लॉज हैं, तो कहीं ना कहीं यहाँ पर, क्योंकि आप कह सकते हो ये जो लॉ और ऑर्डर का सब्जेक्ट है ना, ये स्टेट लिस्ट में आता है, तो अलग अलग राज्यों के पास अलग अलग लॉज देखने को मिल जाएंगे।
तो अभी भी जो सेंट्रल गवर्नमेंट है उसको क्या करना चाहिए, राइटर बोलते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट को ना सारे राज्यों के ऊपर जोर देना चाहिए और उनसे कहना चाहिए कि भाई अपने इस लॉ एंड ऑर्डर में कानून तौर पर अगर हम लोग बात करें तो एक यूनिफॉर्मिटी को लेकर आओ, सभी का एक जैसा कानून हो तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। कोई किसी चीज़ को और तरीके से डिफाइन कर रहा है, कोई किसी चीज़ को और तरीके से डिफाइन कर रहा है, कोई राज्य में कोई क्लैरिटी नहीं कि प्रिवेंटिव डिटेंशन क्या है, कहीं पर पूरी क्लैरिटी है। तो आप यूनिफॉर्मिटी में ये काम करोगे तो पूरी तरह से जो क्लैरिटी है देश भर में वो रहेगी। दूसरा यहाँ पे राइटर मेंशन करता है remove the scope of ambiguity. ये देखो क्राइम जो है ना इस लॉ के अंदर में वो क्लियरली डिफाइन होना चाहिए। जैसे मैं आपको पहले बता चुका हूँ प्रिवेंटिव डिटेंशन में इसके अंदर में जो जो क्राइम है उसके बारे में क्लियरली डेफिनेशन होनी चाहिए। बट आज के समय पर क्या है, ये अनिश्चितता बहुत ज़्यादा है इसके अंदर में, तो उसको यहाँ पे कम करना होगा। फिर उसके बाद में एक और सोल्यूशन दिया गया, एक सॉरी एक और यहाँ पर सोल्यूशन दिया गया, वो है ensure effective use of law. यानी जितनी भी अथॉरिटीज़ हैं जो कि यहाँ पर इस लॉ का यूज़ कर रही हैं उनको ध्यान रखना होगा कि इसका मिसयूज़ ना हो। ठीक है, आप पब्लिक ऑर्डर को मेंटेन करने के लिए आप इसका यूज़ कर सकते हो, लेकिन छोटे छोटे मुद्दे में, हर छोटे मुद्दे में आप इसका यूज़ ना करो। और खासकर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर जैसा मरियप्पन वाले केस के अंदर बताया था कि आप यहाँ पर इसका जो मकसद है लोगों को पनिशमेंट देने के लिए नहीं, क्राइम को रोकने के लिए करो। ठीक है, तो ये यहाँ पर किया जा सकता है। फिर दूसरे मेथड्स का यूज़ किया जा सकता है, ऑल्टरनेटिव मेथड्स यूज़ किए जा सकते हैं। बार बार यहाँ पर किसी को कस्टडी में लेना सही नहीं है। इससे अच्छा यहाँ पर क्या है कि अगर कोई छोटा मोटा मामला है, छोटे पेटी पेटी ऑफेंसेस हैं, माइनर ऑफेंसेस हैं, तो वहाँ पर उसको थोड़ा बहुत उसके ऊपर फ़ाइन चार्ज करो, है ना, और उसके बाद में यहाँ पर उसको रिहा कर दिया जाए। तो ऐसा यहाँ पर किया जा सकता है। लेकिन अगर कोई क्राइम काफ़ी बड़ा अपराध है, सीरियस अपराध है, काफ़ी हिंसक अपराध है, तो डेफिनेटली उसको लंबी सज़ा मिलनी चाहिए। फिर उसके बाद में एक और राइटर सजेशन देते हैं, वो यह है कि इस प्रिवेंटिव डिटेंशन कानून का ना rarest of the rare case के अंदर ही यूज़ होना चाहिए। यानी ये जो लॉ है ऐसा नहीं है बार बार आप इसको किसी भी केस में यूज़ कर लो, है ना, आप बहुत कम ही से कम केस में यहाँ पर यूज़ करो तो ज़्यादा बेहतर रहेगा जहाँ पर इसकी वाकई में आवश्यकता हो। बात क्लियर हो गई ना। ये आर्टिकल कंप्लीट एडिटोरियल हमने डिस्कस किया। अब इसके बेसिस पर आज का मेंस का क्वेश्चन क्या बोलता है, फटाफट इसको देखते हैं। क्वेश्चन ये है, the preventive detention laws have often been criticised for their misuse. Critically analyse the need of such law in the light of judiciary's view on such laws. यानी कि ये जो प्रिवेंटिव डिटेंशन वाला कानून है ना, इसकी अक्सर यहाँ पर निंदा की जाती है, क्रिटिसाइज़ किया जाता है इसके मिसयूज़ के लिए कि भाई इसका गलत उपयोग हो रहा है, इसका दुरुपयोग हो रहा है, इसके लिए इसकी आलोचना काफ़ी बार की जाती है। तो आपको एनालाइज करना है कि ऐसे कानून की क्या ज़रूरत है हम लोगों को, ठीक है, आपको ये समझाना है। हिंदी में भी रीड कर देता हूँ। निवारक निरोध कानूनों को, कानूनों की उनके दुरुपयोग के लिए अक्सर आलोचना की जाती है। ऐसे कानूनों पर न्यायपालिका के दृष्टिकोण के आलोक में ऐसे कानूनों की आवश्यकता का समालोचनात्मक विश्लेषण कीजिए। ठीक है, जुडिशरी के पॉइंट ऑफ व्यू में इस लॉ की क्या ज़रूरत है, आप यहाँ पर इसके ऊपर डिस्कशन करो। तो ढाई सौ शब्दों में आंसर लिखना है। आंसर लिखकर कहाँ पे सबमिट करना है, टेलीग्राम पर जाना, वहाँ पे लिखना Deepak Yadav education mains group, full form लिखना। आपको मेरा टेलीग्राम चैनल मिलेगा जहाँ पर फिफ्टी सिक्स थाउजेंड से ज़्यादा लोग जुड़ चुके हैं। आप भी जुड़कर अपने आंसर्स को सबमिट कर सकते हो। आंसर को सबमिट करने के साथ साथ एक छोटा सा काम और करना है, एटलीस्ट सभी लोगों को यहाँ पर दो दो आंसर्स रिव्यू करने हैं। जब आप सभी लोग दो दो आंसर्स रिव्यू करोगे तो कई सारे फ़ायदे होंगे आपको भी और सामने वाले को भी। आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मिलेंगे जो आप अपने नोट्स में इंक्लूड कर पाओगे। सामने वाले के आंसर में अगर कोई मिस्टेक होती है तो आप उनको बता सकोगे कि यहाँ यहाँ पर एक इंप्रूवमेंट की आवश्यकता है। ठीक है, तो ये था हमारा कंप्लीट आर्टिकल। उसके बाद मैं ये एडिटोरियल का सिचुएशन मैं आपको बता ही चुका हूँ कि कैसे हमने पहले डिस्कस कर रखा है। एक आर्टिकल ये भी है, कल भी मैंने आपको इसके बारे में पढ़ाया था। कल मैंने आसियान कंट्रीज़ के बारे में आपको पढ़ाया था ना, याद होगा कि आसियान के अंदर में टोटल दस कंट्रीज़ आती हैं। टीवी क्लिप ऑफ एमबीबीएस, ये मैंने आपको ट्रिक बताई थी कंट्रीज़ का नाम ध्यान रखने के लिए। तो उसी बेसिस पर मैंने आपको समझाया था कि म्यांमार एक ऐसा देश बन चुका है जहाँ की मिलिट्री बहुत ख़राब मिलिट्री मानी जा रही है, यानी कि अपने ही देश के लोगों को मार पीट रही है मिलिट्री। म्यांमार के मिलिट्री के हाथ में आज के समय पर पूरा म्यांमार है। म्यांमार में एक समय पर डेमोक्रेसी हुआ करती थी प्रॉपर, 2021 तक डेमोक्रेसी हुआ करती थी, पूरा लोकतंत्र था, लोग वोट देकर अपने मन पसंदीदा पॉलिटिकल पार्टीज़ को बैठाते थे, अपने नेता को चुनते थे। बट हुआ यहाँ पर ये क्या कि म्यांमार ने 2021 में फरवरी में, 1 फरवरी 2021 में म्यांमार की मिलिट्री ने सारी डेमोक्रेसी ख़त्म कर दी, जितने लीडर्स थे उन सबको जेल में डाल दिया। और म्यांमार की कहना यह है कि कहीं ना कहीं यहाँ पर ये जो इलेक्शन जीत कर आई थी पॉलिटिकल पार्टी, वो कहीं ना कहीं उसने काफ़ी सारे घोटाले करे हैं, उसके बाद में पॉलिटिकल पार्टी जीत कर आई थी। तो ऐसा म्यांमार चाहता नहीं है, तो म्यांमार ने सबको अरेस्ट करने के बाद में अपने हाथ में सब कुछ ले लिया। तो म्यांमार का जो लीडर है आज के समय पर मिलिट्री लीडर, जिनका नाम है जनरल मिन आंग ह्लाइंग, आज के समय पर इनके हाथ में सारी चीज़ें हैं। और हुआ क्या, ये अभी चर्चा में क्यों है? चर्चा में इसलिए है क्योंकि लंबे समय से 2021 में ये काम हो चुका है, अब लोग डेमोक्रेसी की मांग कर रहे हैं। पिछले कुछ समय पर भी लगभग कई सारे लोग इकट्ठे हुए साथ में डेमोक्रेसी की मांग करने लगे। जब डेमोक्रेसी की मांग करने लगे तो म्यांमार ने अपने ही जनता के ऊपर, ध्यान से सुनना, अपने ही लोगों के ऊपर एयर स्ट्राइक कर दी। उसमें महिलाएं, बच्चे सभी लोग थे। अपने ही लोगों को यहाँ पर म्यांमार की मिलिट्री मार रही है। तो एक ऐसा देश जहाँ पर म्यांमार की मिलिट्री अपने ही लोगों को मारे, तो समझ ही सकते हो यहाँ पर उस देश की हालात जो है वो क्या हो रही होगी, मिलिट्री कितना ज़्यादा डाउन पहुँच चुकी है। फरवरी 2021 में सिचुएशन स्टार्ट हुई थी, मैंने आपको बताया था मिलिट्री को हो चुका है, तख्ता पलट हो चुका है, डेमोक्रेसी खत्म हो चुकी है, मिलिट्री ने सारा का सारा रूल अपने हाथ में ले लिया है। तो आर्टिकल में बोला यह जा रहा है कि जो इकलौता सोल्यूशन है म्यांमार की इस सिचुएशन का, वो है डेमोक्रेसी का वापस से आना, डेमोक्रेसी को रिस्टोर करना। वापस डेमोक्रेसी लानी होगी म्यांमार में, तभी सिचुएशन रिजॉल्व हो पाएगी, अदरवाइज़ यहाँ पे हालात ऐसे रहेंगे और आने वाले समय पर म्यांमार की मिलिट्री और भी कई सारे एयर स्ट्राइक करके लोगों को मारेगी, क्योंकि लोग यहाँ पर मांग कर रहे हैं डेमोक्रेसी की, और अगर डेमोक्रेसी की मांग करेंगे तो म्यांमार की मिलिट्री उनको मारती हुई नजर आएगी।
तो कहीं ना कहीं यहाँ पर सिचुएशन अभी गंभीर हो चुकी है। तो आसियान कंट्रीज़ को साथ में इकट्ठा होना होगा। ASEAN countries association of South East Asian nation, जो साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज़ हैं, मैंने आपको कल ट्रिक बताई थी। तो आसियान ग्रुप में म्यांमार भी है। हालांकि आसियान कंट्रीज़ ने सभी ने मिलकर म्यांमार की काफ़ी निंदा की है, कठोर निंदा की है कि देखो ऐसा नहीं करना चाहिए था म्यांमार को, बट अभी मेन फोकस ये होगा कि म्यांमार के ऊपर थोड़ा जोर बनाया जाए, है ना, जोर दिया जाए। चाइना बिल्कुल सपोर्ट ना करे, क्योंकि चाइना अभी भी यहाँ पर म्यांमार को सपोर्ट कर रहा है, चाहे वो हथियारों का मामला हो, है ना, हथियार वगैरह अभी भी यहाँ पर म्यांमार को बेच रहा है, तो ये सपोर्ट बिल्कुल भी यहाँ पर ना किया जाए। चाइना और इंडिया दो देश ऐसे देखने को मिल जाएंगे जिनको यहाँ पर सारी प्रॉब्लम्स छोड़कर अभी यहाँ पर म्यांमार में सिचुएशन को स्टेबल बनाने के ऊपर मेन फोकस करना चाहिए। तो म्यांमार का जो ये हालात हैं, इसका इकलौता सोल्यूशन क्या है? डेमोक्रेसी को रिस्टोर करना, डेमोक्रेसी को वापस से लेकर आना, ठीक है। तो ये था यहाँ पर इस पर्टिकुलर एडिटोरियल के अंदर में। तो गाइज़ ये थे आज के हमारे सारे के सारे इंपॉर्टेंट इश्यूज़। आई होप आपको यहाँ पर जो क्लैरिटी है वो मिल चुकी होगी। बाकी यहाँ पर एक आर्टिकल और है डॉक्टर बी आर अंबेडकर को लेकर, तो आप कहोगे कि सर वो भी इंपॉर्टेंट है, क्यों नहीं डिस्कस किया? देखो कल ही डिस्कस किया है। कुछ आर्टिकल ऐसे होते हैं जो कल ही कवर किए हैं। कल डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी की जयंती थी, है ना, तो हम लोगों ने कल ही उनके बारे में जितनी इन्फॉर्मेशन हो सकती थी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट वो सब ऑलरेडी डिस्कस कर लिए हैं, है ना। नाउ अब फटाफट हम लोग क्या करेंगे, अपने प्रीलिम्स वाले क्वेश्चन को देखेंगे। तो आज का क्वेश्चन था कि इंडिया के रेफरेंस में दो स्टेटमेंट्स है, बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है। तो इसका सही उत्तर है केवल सेकंड स्टेटमेंट सही है, पहला वाला स्टेटमेंट गलत है। तो सही answer option number B, two only. अब ये कैसे, तो समझते हैं पहले। स्टेटमेंट वन क्यों करेक्ट है? देखो स्टेटमेंट वन ये बोलता है कि जो हमारे सरकारी लॉ ऑफिसर्स हैं और जो लीगल फर्म्स हैं उनको मान्यता दी गई है केवल एडवोकेट की तरह। लॉयर और पेटेंट अटॉर्नी को ऐसी मान्यता नहीं है, ऐसा नहीं है। लॉयर और पेटेंट को भी यहाँ पर ऑब्वियस सी बात है कॉर्पोरेट लॉयर्स है तो वो तो एडवोकेट होंगे ही, तो उनको भी यहाँ पर एडवोकेट की मान्यता दी गई है। तो स्टेटमेंट वन में ये गलती है। तो कॉर्पोरेट लॉयर्स और पेटेंट अटॉर्नीज इन दोनों को भी हम लोग लॉयर्स की तरह एक रिकग्निशन देते हैं, तो स्टेटमेंट वन हो जाता है गलत। दूसरा स्टेटमेंट सही है, जो बार काउंसिल है इसका मेन काम क्या होता है, कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस लेकर आना, खासकर जो हमारे लीगल एजुकेशन है, लॉ की जो पढ़ाई होती है उससे रिलेटेड रूल्स एंड रेगुलेशंस को लेकर आने का काम करता है बार काउंसिल। साथ ही साथ में जो लॉ कॉलेजेस होते हैं जहाँ पर लॉ की पढ़ाई करवाई जाती है और से ऐसे कॉलेजेस को मान्यता देने का काम करता है बार काउंसिल। तो इस वजह से option B is the correct answer. Now इसी के साथ में करते हैं हम लोग अपने लेक्चर को समाप्त और मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have nice day, thank you and जय हिंद।